हाँ जी, गुड मॉर्निंग। तो चलो पोर्टफोलियो रिवीजन स्टार्ट कर रहे हैं। स्पेशली टारगेट है मई 2024। और सर इससे पहले जो पोर्टफोलियो के रिवीजन डले हुए हैं वो हम देख सकते हैं कि देख सकते हो, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि वो रिवीजन्स थोड़े से लंबे थे, उसमें पार्ट नंबर 1 2 3 4 इस तरह से, मतलब यार 8-8 घंटे का रिवीजन यहाँ मैं वैसे नहीं करवाऊंगा। यहाँ टोटल 4 घंटे में, तीन साढ़े तीन घंटे में हम पोर्टफोलियो मैनेजमेंट ख़त्म कर देंगे। और जो बच्चे ऐसे जिनको ऐसा लग रहा है कि यार हमने पोर्टफोलियो नहीं किया है और हम ये देख ले तो नहीं चलेगा, प्लीज़, क्योंकि नहीं, वो मुझे नहीं मालूम कि आपको समझ में आएगा कि नहीं आएगा। मैं ये बिल्कुल मान के नहीं पढ़ा रहा हूँ या रिवीजन करवा रहा हूँ कि पहले आपने नहीं किया है, मैं मान के चल रहा हूँ कि पहले आपने ऑलरेडी पोर्टफोलियो किया हुआ है। और बेसिकली ये उन बच्चों के लिए रिकॉर्ड किया जा रहा है वीडियो जो ऑलरेडी मुझसे क्लास लिए हुए हैं। तो मुझे नहीं मालूम कि यूट्यूब स्टूडेंट्स को इससे बहुत फ़ायदा मिलेगा कि नहीं मिलेगा। ठीक है सर, ये जो रिवीजन सीरीज़ है इसका शेड्यूल, इसका शेड्यूल मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ। जो यूट्यूब स्टूडेंट है तो डिस्क्रिप्शन से इसका शेड्यूल देख सकते हो। ठीक है, शेड्यूल भी डाल देता हूँ और इसके पीडीएफ भी डाल देता हूँ जिससे मैं रिवीजन करवा रहा हूँ। जो मेरे बच्चे हैं, जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, वो चिंता ना करें, वो सिर्फ अपनी कॉपी खोल ले और जो आपने कॉपी में लिखा हुआ है वही नोट्स मैं यहाँ फॉलो करवाऊंगा रिवीजन में, तो आपको कुछ करना ही नहीं है। ठीक है, ओके। दूसरी बात सर, सर जो अमेंडमेंट्स रहेगा क्या वो अलग से रहेगा? वो अलग से नहीं रहेगा। अगर पोर्टफोलियो में कोई अमेंडमेंट होगा तो वो इसी रिवीजन में कवर कर लिया जाएगा। It means आपको जैसे डेरिवेटिव में, पोर्टफोलियो में तो बेसिकली अमेंडमेंट है ही नहीं, डेरिवेटिव में अमेंडमेंट है तो डेरिवेटिव का जो लेक्चर डलेगा रिवीजन उसमें वो अमेंडमेंट भी कवर किया जाएगा। सर कैपिटल बजटिंग का रिवीजन भी आएगा, एज पर शेड्यूल आना चाहिए, पर क्योंकि बच्चों की डिमांड बहुत ज़्यादा है कैपिटल बजटिंग के लिए तो उसका रिवीजन मैं पहले ही अपलोड कर दूंगा। ठीक है, ओके सर। अच्छा, बहुत सारे बच्चों का ये भी है कि सर बेसिकली हो क्या रहा है कि यार क्योंकि ये नया सिलेबस आने के बाद ये हमारा पहला अटेम्प्ट है, तो कहा जाता है कि न्यू सिलेबस से स्टडी मैट से क्वेश्चन आते हैं जनरली, और स्टडी मैट के क्वेश्चंस यकीन मानना इस रिवीजन वीडियो में स्टडी मैट के सारे क्वेश्चन कवर हैं। बट क्या है आपको, क्योंकि आपको कॉन्फिडेंस आ जाए इसलिए जब भी मैं क्वेश्चन करवाऊंगा रिवीजन वीडियो में, मैं बता दूंगा कि AFM का टेस्ट your knowledge वाला, मतलब आपको जो मॉड्यूल मिला हुआ है पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, उससे खोल लेना और उसमें मैं यहाँ से बताते जाऊंगा क्वेश्चन में कि ये वाला क्वेश्चन आपके मॉड्यूल में AFM का जो, अ, स्टडी मैट मिला है उसका कौन सा क्वेश्चन नंबर है। तो उससे फायदा क्या हो जाएगा, मैंने ग्रीन पेन से, ग्रीन कलर से लिख भी दिया हुआ है तो फायदा क्या हो जाएगा, जिनको सिर्फ स्टडी मैट खोलना है उनके लिए भी ये रिवीजन वीडियो, मतलब सर इसमें क्या सारा स्टडी मैट जो न्यू वाला है वो कवर है क्या? हंड्रेड परसेंट, ठीक है, ओके सर। ये जो रिवीजन वीडियो है पोर्टफोलियो का वो कितने पार्ट्स में रहेगा? दो पार्ट में रहेगा, पार्ट वन और पार्ट टू। मतलब एक दो घंटे का वीडियो रहेगा, एक वन एंड हाफ आवर का वीडियो रहेगा, मतलब स्पीड रहेगी हमारे रिवीजन वीडियो में। अच्छा, अब और एक बात समझ लीजिए अच्छे से कि मैं आपको जब क्वेश्चन करवाऊंगा, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर लास्ट डे रिवीजन हमको कौन सा क्वेश्चन करना है। तो देखो यार मेरी बात समझो, जिन क्वेश्चंस की हमने इतनी सारी प्रैक्टिस कर रखे हैं, मुझे मालूम है कि वो क्वेश्चन आपको याद रहेंगे, चाहे आप लास्ट डे रिवीजन करो चाहे मत करो। पर कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस है हर चैप्टर में, जैसे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में जानता हूं आप कितनी भी प्रैक्टिस कर लो, आपको लास्ट दिन वो क्वेश्चन देखकर ही जाना है, वहां वो क्वेश्चन मैं इंडिकेट करवा दूंगा। मैं भी जानता हूं लास्ट डे रिवीजन में आपके पास ज्यादा समय होता नहीं है, तो बड़ी मुश्किल से आप पचास, चालीस, पचास क्वेश्चन ही देख पाओगे, बड़ी मुश्किल से जो डेढ़ दिन मिलेगा। तो टारगेट वो भी रहेगा कि ये जो रिवीजन वीडियो चलेगा उसमें मैं बताया करूंगा कि ये क्वेश्चन आप, आपको खुद को समझ में आ जाएगा कि यार ये क्वेश्चन हमको देखना पड़ेगा। ओके सर, टाइम पास खत्म करो, अब स्टार्ट करें। यस, तो जिन लोगों ने मेरा अभी का एग्जाम ओरिएंटेड बैच ले रखा है या रेगुलर बैच ले रखा है जो अगस्त में स्टार्ट हुआ था, तो उनको चिंता वाली बात नहीं है, उन्हें कोई नोट्स का प्रिंट आउट नहीं लेना है। आप ही की कॉपी से करवा रहा हूं, आप ही की बुक से करवा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर वही है जो बुक में है, एग्जाम्पल्स वही है और वही चीज से करवा रहा हूं जो आपने कॉपी में नोट कर रखा है। स्टार्ट करें। Portfolio management. Sir portfolio management जो आता है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें कितने पार्ट में कवर करना था, हमें मैं मान के चल रहा हूँ रिवीजन करना है नहीं बोलूंगा। ओके सर, सर एक एमपीटी पढ़ा था, एक कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल, एक arbitrage pricing theory, portfolio rebalancing, efficient market theory और शार्प ऑप्टिमाइजेशन। एक बात समझ लो, एफिशिएंट मार्केट थियरी मैंने आपको पोर्टफोलियो में नहीं करवाया है। एफिशिएंट मार्केट थियरी इसको हमने कहाँ कवर किया है? इसको हमने कवर किया है सिक्योरिटी वैल्यूएशन के साथ। क्वेश्चन पोर्टफोलियो में ही है, कवर किया है security valuation, security analysis. Okay.
जो हमारी हालत खराब हुई थी वो है शार्प ऑप्टिमाइजेशन मॉडल। एक ही क्वेश्चन है और वो हटाया नहीं गया, वो अभी भी है, तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा। क्वेश्चन है, हालाँकि हम भी जानते हैं कि इसको करने में टाइम बहुत ज्यादा लगता है, पर हम रिवीजन में तो पक्का पक्का। पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग यहीं करवाया है, इसके ज्यादा क्वेश्चंस नहीं है। तो मुख्य बात हम स्टार्ट करेंगे कहां से, मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी, एमपीटी। कोशिश रहेगी पहले पार्ट में हम एमपीटी खत्म करते, हो जाएगा। ओके सर, तैयार है सर? आप कलर चेंज कर लीजिए एक बार, ताकि हमें थोड़ा सा बोर्ड में लिखा हुआ रहेगा तो प्लीज टेंशन मत लेना। तो स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी। फिर मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी का बेसिकली लिखा किसने है? हैरी मार्कोविट्ज। मार्कोविट्ज ने एक बात कहा कि यार देखो ऐसा है कि आप मेन जो पर्पस है वो ये है कि आपको एक जगह पैसा लगाने की अपेक्षा अलग-अलग जगह पैसा लगाना है, डाइवर्सिफिकेशन। और डाइवर्सिफिकेशन भी करना है तो दो ऐसे स्टॉक्स में करना है जिसका आपस में कोरिलेशन नेगेटिव हो। ये बात हो गई थी। यस, नेगेटिव कोरिलेशन से होता क्या, रिस्क कट जाता है। तो पूरा फोकस, पूरा फोकस जो मार्कोविट्स का था वो था कोरिलेशन पे। कि याद करो मैंने एग्जांपल करवाया था आइसक्रीम और कौन सा वाला एसी, आइसक्रीम और उलन क्लॉथ वाला एग्जांपल करवाया था, ठीक है। कि दो ऐसे बिजनेस में पैसा लगाया जिसका आपस में कोरिलेशन नेगेटिव है, तो एक जगह रिटर्न नहीं कमाएंगे तो दूसरी जगह ज्यादा कमा लेंगे, तो हमारा रिस्क जो है वो कम हो जाएगा। ओके, ये मैंने एग्जाम्पल करवाया था, मैं इस मैटर पे बहुत ज्यादा बात नहीं कर। तो मेन जो है, मेन जो है वो है डाइवर्सिफिकेशन। और डाइवर्सिफिकेशन किस पे डिपेंड करता है? कोरिलेशन। सारी कहानी पढ़ने की जरूरत नहीं है। टारगेट क्या है? टारगेट है रिस्क को मिनिमाइज करना। इंपॉर्टेंट हमारे लिए, सॉरी, इंपॉर्टेंट हमारे लिए कभी भी रिटर्न तो है, पर रिटर्न पोर्टफोलियो मैनेजमेंट हमें रिटर्न नहीं सिखाता। बोलते यार रिटर्न तो आप कमा लोगे, इंपॉर्टेंट है रिस्क, रिस्क को कैसे कम किया जाए, ठीक है। ओके सर, ये बात समझ में। और रिस्क भी कौन सी, सिस्टमैटिक की अनसिस्टमैटिक? याद करो सर, वो तो यार सीएपीएम में पढ़ेंगे बेटे, पढ़ चुके हो और क्या पढ़ोगे, सिस्टमैटिक की unsystematic? Sir unsystematic risk. It means हमारा सर ये सोचना है कि हम दो से ज्यादा, एक से ज्यादा कंपनी में पैसा लगा रहा है। क्यों ऐसा सोच रहे हो? क्योंकि सर हम जानते हैं एक कंपनी वाला भागेगा, पैसा मारेगा, पैसा डुबाएगा, पर बाकी कंपनी से तो बचोगे। मान लो हमने पूरा एक में ही लगाते थे तो हम बर्बाद हो जाएंगे ना। तो अगर हम दस कंपनी में लगाते तो एक कंपनी में प्रॉब्लम आएगी तो आ जाने दो, बची हुई कंपनी से तो कमा लेंगे। यस।
ये कौन सा? पर बट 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 आप कितनी भी कंपनी में लगाओ, अगर मार्केट क्रैश हुआ, कोविड आ गया तो सब में बर्बाद। यस, जो इससे रिलेटेड रिस्क है वो कौन सा? जो मार्केट डाउन तो सारी कंपनी डाउन, उसको कौन सा रिस्क बोलते हैं सर? उसको बोलते हैं सिस्टमैटिक रिस्क। ओके, मैं आगे पहुँच गया हूँ, वापस आ रहा हूँ। तो जो मार्कोविट्ज है ना, उसका मेन जो फोकस है ना वो किस पे है? अनसिस्टमैटिक रिस्क। ठीक है, आगे बात नहीं करूँगा मैं इसकी। तो डाइवर्सिफिकेशन के हेल्प से कौन सा रिस्क खत्म हो जाता है? Unsystematic risk. ओके, तो फाइनली मार्कोविट्ज का टारगेट पता लग गया। यस, मार्कोविट्ज का टारगेट है कोरिलेशन। कोरिलेशन ढूंढना है और नेगेटिव कोरिलेशन ढूंढना है और उसमें हमको पैसा लगाना। टारगेट क्या है? रिस्क कम करना। तो अब यार बात ऐसी है कि कोरिलेशन ढूँढने के लिए हमें बहुत कुछ सीखना पड़ेगा। यस, रिस्क सीखना है, सब कुछ सीखना। भाई साहब पहले आप सिंगल स्टॉक की बात करो ना यार, उसके बाद पोर्टफोलियो की बात करना। पहले सिंगल स्टॉक का सीख तो ले। तो हमने सबसे पहले जब स्टार्ट किया था पॉइंट नंबर टू, पहले तो उसमें हमने एक्सपेक्टेड रिटर्न और किसकी बात किया था सर? हमने एक सिंगल स्टॉक का सीखा और उसके बाद किसका सीखा था? पोर्टफोलियो। सिंगल स्टॉक में क्या सीखा? पहले सिंगल स्टॉक में सबसे पहले हमें उस साल का रिटर्न तो निकालना पड़ेगा। हमें क्या दिया रहेगा? क्या हम रिटर्न परसेंटेज में निकाल सकते हैं? अगर हमें प्राइस दिया रहेगा, डिविडेंड, हाँ सर निकाल सकते हैं। तो वही एनुअल रिटर्न निकालने का फॉर्मूला, फॉर्मूला तो है नहीं, कॉमन सेंस है, आप चाहो तो लिख देना। इसी को होल्डिंग पीरियड रिटर्न भी बोलते हैं हम लोग, H P R, holding period return. ठीक है, फॉर्मूले की जरूरत नहीं है, ये आपको पता है। और फिर सर उसके बाद क्या निकालते थे? Expected return. Expected return कैसे निकालोगे? एवरेज पाँच साल का दिया रहेगा, डिवाइडेड बाय फाइव कर देंगे। और उसके बाद क्या सीखा था? Standard deviation. सर इस मैटर पे एक बार बात करूँगा एक एग्जांपल के थ्रू। और ये वाला, और सर प्रोबेबिलिटी दिया है तो क्या करना है? प्रोबेबिलिटी दिया है तो ये करना। सर फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है क्या? नहीं। तो क्या मैं दोनों ही चीजें एक एग्जांपल से समझा दूँ? तो पहला एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर वन आपकी बुक में, धीरे चलूँगा यहाँ, थोड़ा समझे। मैं फिर से बोल रहा हूँ, मैं फॉर्मूले पे फोकस नहीं करूँगा, जहाँ मुझे लगेगा कि वाकई फॉर्मूले की जरूरत है तो मैं बात करूँगा। अब देखो ध्यान से, ईयर दिया है भाई 2001, 2, 3, 4, 5, ठीक है सर, और क्लोजिंग प्राइस भी दिया है, ठीक है, मतलब उस शेयर का उस साल कितना क्लोजिंग प्राइस था उस साल के एंड में, और सर डिविडेंड पर शेयर। अब मैं कह रहा हूं, अब ध्यान से सुनना, मान लो यहां था 500, ठीक है, और यहां हो गया 530।
तो बताओ, बताओ आपने इस साल कितना कमाया? सर तीस रुपए, कोई दिक्कत की बात नहीं। और डिविडेंड भी तो मिला, याद रखना ये वाला डिविडेंड मत लेना, हमें तो ये वाला डिविडेंड लेना पड़ेगा पंद्रह रुपए। अगर मुझे 2002 का रिटर्न निकालना है तो यार तीस रुपए की ये भी कमाई हुई है और पंद्रह रुपए डिविडेंड के रूप में मिला है, तो परसेंटेज निकल सकता है। डिवाइडेड बाय क्या करूंगा, बिगिनिंग प्राइस 500, ये हमको पता है सर, इस पे ज्यादा हम टाइम नहीं लगाएंगे। तो फिर से बोल रहा हूं 2001 का रिटर्न नहीं निकलेगा। और ऐसे ही अगर 2003 का निकालना है तो उसके पहले प्राइस क्या था 530, ठीक है सर निकल जाएगा। तो ये इस तरह से हमने रिटर्न निकाला था परसेंटेज। मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई दिक्कत हुई हो, ठीक है, ओके सर। तो एक बार अगर रिटर्न निकल गया परसेंटेज में, तो ये कब का रिटर्न है, फ्यूचर का है कि पास्ट का? सर पास्ट का। और क्या पास्ट के बेसिस पे फ्यूचर निकाल सकते हो? यस सर, डिवाइडेड बाय फोर, काम खत्म। तो पहला काम क्या होगा, जनरली, जनरली होता क्या है, जनरली ये परसेंटेज आपको निकाल कर दे दिया होगा, पर अगर नहीं दिया है, ऐसा प्राइस दिया है तो भी कोई समस्या नहीं है सर, हम परसेंटेज निकालेंगे। एक क्वेश्चन है ऐसा, मैं बताऊंगा। ओके, तो फाइनली इस बार उसने, उन्होंने परसेंटेज निकाल कर बता दिया है। और आपसे क्या मांग रहा है, आपसे मांग रहा है बताओ यार इस कंपनी में रिटर्न कितना मिलेगा फ्यूचर में और कितना रिस्क है, डेविएशन। ठीक है, तो रिटर्न क्या है, एवरेज करना है। तो यार ये टेबल आपको याद आ जाएगी, ईयर लिखना, ठीक है सर, एक्स लिखना, ठीक है, और एक्स लिखा टोटल कितना आ गया 65, और ये टोटल कितने साल का रिटर्न है, पाँच साल का, तो उसका एवरेज किया तो कितना आ गया 13%। क्या कहना चाहते सर, हम ये कहना चाहते हैं कि पाँच साल में जो कमाया वो ये कमाया। भाई पा, पास्ट में क्या कमाया ये इंपॉर्टेंट है, फ्यूचर में क्या कमाएंगे सर 13%। क्या पक्का 13% नहीं, डेविएट हो सकता है, 10 भी हो सकता है, 15 भी हो सकता। तो हमने क्या निकाला, डेविएशन। पर इसका जब आप एवरेज करोगे तो जीरो आ रहा था, हाँ, तो फिर हमने इसको क्या किया, स्क्वायर, तो ये आ गया 530। हालांकि इसको हमने बाद में मैंने डिस्कस भी किया था कि इसको 530 परसेंटेज स्क्वायर बोलते हैं, और फिर डिवाइडेड बाय 5 कर दिया तो सर 106 परसेंटेज स्क्वायर, इसको बोला जाता है वेरिएंस, इंपॉर्टेंट है और एक्चुअल में यही रिस्क है। आगे मैं सिस्टमेटिक अनसिस्टमेटिक पढ़ाया था ना, तो मैं इसी को रिस्क बोलता था। सर क्यों बोलते थे वो समझाया हूं। तो 106 परसेंटेज स्क्वायर, इसको बोलते हैं वेरिएंस। पर इसमें स्क्वायर है तो इसको स्क्वायर रूट करना पड़ेगा, यस, और मैंने इसको रूट किया तो ये आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन।
मतलब क्या था सर? मतलब ये था कि ऑन एन एवरेज 13% की कमाई होगी, लेकिन 10.3% अप भी हो सकता है, डाउन भी हो सकता है, डेविएशन। और डेविएशन कम होना चाहिए कि ज़्यादा कम होना चाहिए। ऐसे example number 3, yes sir, example number 3, probability दिया है, रिटर्न दिया। याद रखना प्रोबेबिलिटी दिया है तो आप लोग ना बहुत ज़्यादा गलती कर रहे हो। सर पहला कॉलम तो पी आ जाएगा, ठीक है सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं, पहला कॉलम पी आ जाएगा, फिर एक्स आ जाएगा। प्रोबेबिलिटी में डिवाइडेड बाय 4 नहीं करना होता, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके जो सम करते हो ना वही एवरेज होता है। तो यहाँ मैंने पी एक्स किया, मतलब प्रो-, प्रो-, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करते गया और यहाँ आ गया मेरा 14%। अब 14 डिवाइडेड बाय 5 करोगे तो दिक्कत है। 14 क्या निकला सर? यही तो एक्स बार निकला, यही तो एक्स बार है 14%। ओके, अब दूसरी बात, अब क्या करना है सर? हमें एक्स माइनस एक्स बार करना। मालूम है दिक्कत क्या है? दिक्कत ये होगी, आ, आ, बच्चों ने ना सुनो कॉपी बुलवाया है, आंसर शीट ICEIC, यकीन मान लो कैलकुलेशन में गलती क्या हो रही मालूम है? जल्दबाजी। एक्स माइनस एक्स बार ये ले लेते हैं, ये एक्स माइनस एक्स बार, जबकि होना चाहिए एक्स माइनस एक्स बार। लिख लो, ये गलती होनी है आपसे, पक्का बोल रहा हूं। इसको ये एक्स नहीं है भाई, ये है एक्स, 25 माइनस 14 करना। ओके सर, ये आ गया। और इसका मैंने क्या बताया, एवरेज करोगे तो क्या जाएगा जीरो, इसलिए क्या किया स्क्वायर, स्क्वायर के साथ जो डेविएशन हुआ उसको हमने स्क्वायर करके प्रोबेबिलिटी साथ साथ मल्टीप्लाई कर दिया, अलग से हम कॉलम नहीं बना रहे। तो सर ये आ गया 54। अब इसको डिवाइडेड बाय 4 कर देते हैं बच्चे, ये डिवाइडेड बाय 4 नहीं है, यही आ गया आपका वेरिएंस 54% स्क्वायर दिस इज, इसको डिवाइडेड बाय 4 मत करना। और फिर इसका स्टैंडर्ड डेविएशन किया तो 7.35%। पहली बात हमने सीखा एक्सपेक्टेड रिटर्न क्या होना चाहिए सर, ज्यादा होना चाहिए। स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? अब ये वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1, क्या हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है? हाँ, और मेरी भी सलाह है कि मॉड्यूल का एक भी क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए आपसे। अब करो ना करो पर देखकर तो आपको जाना ही पड़ेगा। और दिख रहा है सर ये हमारा पहला क्वेश्चन है। हाँ जी, आपके AFM मॉड्यूल का पहला क्वेश्चन है, TYK1 page number 6 point. अब इस क्वेश्चन में देखिए क्या खास बात है, प्लीज क्वेश्चन अच्छे से देखना। सर स्टॉक का कॉस्ट दिया है 120, ठीक, और सर डिविडेंड नहीं है, thank God.
The possible price that stock might sell at the end of the year with the respective probability. Sir हमें क्या करना है बेटे, आपको परसेंटेज में निकालना पड़ेगा। अब परसेंटेज कैसे निकाले, तो सर 120, 115 हो गया, तो सर लॉस है 4.1 और डिविडेंड तो है नहीं। अब बच्चों ने क्या गलती की, गलती सुनो, बच्चों ने दूसरा निकाला ना तो 115 से 120 का कंपैरिजन किया, बोले सर 5 रुपया बढ़ रहा है। भाई साहब सुन लो प्लीज, ये ईयर नहीं लिखा हुआ है, वो बोल क्या रहा है समझो। बच्चों ने कहा सर पिछले एग्जाम्पल में एग्जाम्पल अलग था, ये अलग है। वो ये बोल रहा है क्वेश्चन कि 120 रुपए 120 प्राइस था और at the end of year respective price ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, 120 से 125 भी हो सकता है, 120 से 130 भी हो सकता है। It means ये ईयर नहीं है कि ये ईयर 1 है, 1 से फिर 2 ईयर में इतना हो गया, 3 ईयर में, पास्ट का नहीं दिया है, ये फ्यूचर का ही दिया है कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, 120 से 125 भी हो सकता है। यहाँ गलती क्या हुई थी मालूम है? और करोगे आप, गलती ये हुई थी कि आप 120 से 115, फिर 115 से 120 जाओगे, फिर 120 से 125 जाओगे, ये गलती हो सकती है। बाकी क्वेश्चन में कुछ नहीं है, सीधा एक बार परसेंटेज निकाल लेना और परसेंटेज निकाल के सीधा फिर आपका स्टैंडर्ड डेविएशन वगैरह निकल जाएगा। इस पे मुझे अब ज़्यादा मेहनत नहीं करवानी, ये तो आपको आता है। तो एक गलती नंबर 1 मैं आपको बता दिया क्या होगी। दूसरी गलती नंबर 1, जब आप एक्स बार निकालोगे तो इसको एक्स कर समझ लोगे, ठीक है। तो सर क्या ये क्वेश्चन हमको ला, लास्ट डे में देखकर जाना? बिल्कुल नहीं, मैंने कहा ना यूनिक क्वेश्चन निकालूंगा, उसी को देखना है बस। इसको क्या देखना है यार, ये तो वैसे ही बना लोगे। हाँ प्रैक्टिस करना चाहते हो तो अलग बात है, पर लास्ट दिन आपको प्रैक्टिस के लिए टाइम मिलेगा भी नहीं। अब सर हमारा टारगेट क्या रहेगा? हमारा टारगेट है ऐसे स्टॉक को सेलेक्ट करना जिसमें रिटर्न ज़्यादा हो और डेविएशन कम हो, रिस्क कम हो। सर अगर ऐसा कोई स्टॉक है, मान लो दो स्टॉक है, किसी में रिटर्न ज़्यादा है तो रिस्क भी ज़्यादा है, होना ही चाहिए। किसी में रिटर्न कम है तो रिस्क भी कम है, होना ही है। तो सर दोनों में से कौन सा स्टॉक सेलेक्ट करेंगे? अगर मैं कहूं कि भैया आपको रिटर्न ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा रिस्क तो लेना पड़ेगा, रिटर्न कम चाहिए तो कम रिस्क मिलेगा। पर फिर भी ना जोर देकर बोला जाता नहीं नहीं दोनों यूनिट बेसिस पर बताइए, it means आप रेशियो बेसिस पे बताइए। तो एक रेशियो यूज हुआ था, होता है जिसका नाम है कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, सीवी।
अगर देखोगे इस स्टॉक को, स्टॉक ए रिटर्न कम है, रिस्क भी कम है, रिटर्न ज्यादा है, रिस्क भी ज्यादा है, तो फिर हम देखेंगे डेविएशन बाय एक्स बार, मतलब ऊपर लिखा रिस्क नीचे लिखा रिटर्न पॉइंट फाइव। इसका मतलब क्या सर, एक रुपया अगर हम कमाते तो पचास पैसे रिस्क है, डेविएट हो सकता है, पचास पैसे ज्यादा भी आ सकता है, पचास पैसे कम। इसकी बात करो सर, एक रुपया के पीछे साठ परसेंट, साठ पैसे का डेविएशन, इसमें डेविएशन कम है सर पचास पैसे, तो हमें ये स्टॉक खरीदना चाहिए जिसमें रिस्क कम हो। पूछ रहा है कि कौन सा स्टॉक खरीदना चाहिए, सीवी जिसका सीवी कम हो। अच्छा, पिछले रिवीजन को वीडियो में और इस रिवीजन वीडियो में बस इतना अंतर है कि इसमें लेटेस्ट जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो भी कवर हो, हो जाएगी, हो रहे हैं, ठीक है, ओके। एक्सपेक्टेड, अब आ गए हम पोर्टफोलियो पे। अभी हमने एक सिंगल स्टॉक की बात पूछा, उसमें हमने स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना सीखा, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना सीखा, इसके अलावा हम लोगों ने कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन भी सीखा। अब आगे चल रहा है और अब हम सीख रहे हैं expected return of portfolio. Stock A और स्टॉक बी है, ठीक है। पोर्टफोलियो का रिटर्न सिंपल है यार, इसमें सात लाख लगा, इसमें तीन लाख लिखा, इससे हमने एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लिया बीस परसेंट और इसका में फिफ्टीन परसेंट, तो क्या पोर्टफोलियो का रिटर्न निकल सकता है? यस सर, सात लाख पे बीस, तीन लाख पे, तो सर एक तो ये निकल सकता है, या वेट, और वेट तो हमको आता है, इसका वेट कितना है पॉइंट सेवन और इसका वेट पॉइंट थ्री, तो ऐसे निकल सकता है एटीन पॉइंट फाइव परसेंट। ये बिल्कुल सिंपल है, इसमें सर ये फॉर्मूले का कोई चक्कर नहीं है, फॉर्मूला काम नहीं आएगा, ठीक, ओके सर। अब कभी-कभी क्या होगा, घुमाकर भी क्वेश्चन पूछेगा। सपोज ये फिफ्टीन है, ये नाइनटीन है, सर ए का फिफ्टीन है, इसका नाइनटीन है, और हम पोर्टफोलियो का रिटर्न कितना चाहते हैं? हम पोर्टफोलियो का रिटर्न चाहते हैं सिक्सटीन पॉइंट फोर परसेंट। तो क्वेश्चन ये पूछेगा, बताओ ए में कितना पैसा लगाए, बी में कितना पैसा लगाए कि हमारा पोर्टफोलियो का रिटर्न सिक्सटीन पॉइंट फोर परसेंट आ जाए। वेट पूछ रहा है और ये एपीटी में भी काम आने वाला है। तो क्योंकि दो ही स्टॉक है तो इसको अगर हम वेट ऑफ ए बोल सकते तो इसको one minus weight of A बोलते हैं। तो सर ठीक है, इस इक्वेशन से हमारा वेट आ जाएगा point six five point three, ठीक है, ओके सर। अब मेन जो मेन पॉइंट है जिसके लिए हमने क्लास एमपीटी स्टार्ट किया वो है कोरिलेशन। मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी का मेन पर्पस है कोरिलेशन। अभी जो सीखा वो कुछ सीखा नहीं है, उसमें कुछ रिवीजन वाली बात थी भी नहीं। ओके, वो तो आप सीए इंटर से करते आ रहे हो। अब कोरिलेशन टारगेट क्या है? टारगेट है सर ऐसा कोरिलेशन ढूंढना दो स्टॉक के बीच में जिसका आपस में कोरिलेशन, ऐसे दो स्टॉक ढूंढना जिसका आपस में कोरिलेशन नेगेटिव, ठीक है, ओके। तो पहला मीनिंग जो काम नहीं आएगा हमारे लिए, काम की चीज है कैलकुलेशन और काम की चीज है कॉन्सेप्ट। अब यार पोर्टफोलियो के, पोर्टफोलियो चैप्टर के एंगल से अगर देखूँ तो मैंने कोरिलेशन को तीन भागों में बांट दिया, तीन कैटेगरी। ऐसे दो स्टॉक जिसमें परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन है उसके विषय में मैं अलग से समझाऊँगा। अच्छा, परफेक्ट पॉजिटिव मतलब प्लस वन, एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ेगा, एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ेगा। ऐसे स्टॉक जिसके आपस में कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव है उसके मैटर पे मैं अलग से डिस्कशन करूँगा, मतलब इसके लिए अलग कॉन्सेप्ट रहेगा, इसके लिए अलग कॉन्सेप्ट रहेगा। और दो स्टॉक जिसके बीच में ना तो परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन है ना तो परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन है, तो फिर इन दोनों को अगर के अलावा कुछ और कोरिलेशन है तो उनके लिए मैं अलग बात करूँगा। मतलब मैंने कोरिलेशन को अपने चैप्टर के हिसाब से तीन भाग में बांट दिया। तो सर सबसे पहले कैलकुलेशन समझ लेना, पहले कैलकुलेशन, कोरिलेशन कैसे निकालें। प्लीज मैं फॉर्मूला डेरिवेशन पे नहीं जाने वाला हूँ ना, आप जाना, टाइम ही नहीं है भाई। तो भाई एग्जाम्पल समझते हैं। Yes sir, example number four. Sir stock दे रखा है, उसका रिटर्न दिया है और इसका भी रिटर्न दिया, पास्ट का दिया है। हमें क्या निकालना सर? हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना जो कि हम पहले से निकालते आ रहे हैं। कोवेरियंस निकालना, सर ये क्या चक्कर है समझाऊँगा, और कोरिलेशन निकालना, ठीक है, ओके। सबसे पहले ईयर लिखा, एक्स लिखा, ठीक है, डिवाइडेड बाय फाइव किया तो ये एक्स बार आ गया, ओके। ऐसे ही x minus x bar, x minus x bar square किया और फिर ये आया और डिवाइडेड बाय फाइव किया और स्क्वायर रूट किया तो seven point zero seven percent आ गया। This is standard deviation. ऐसी वाई का भी की। अब सबसे काम की चीज है, मुझे निकालना है कोरिलेशन। क्या निकालना चाहता हूं कि यार स्टॉक एक्स और स्टॉक वाई आपस में बढ़ते हैं कि आपस में कम होते हैं, इन दोनों के बीच में अगर दोनों एक डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहे हैं तो हम कहेंगे पॉजिटिव कोरिलेशन, पर दोनों अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट हो रहे हैं तो हम कहते हैं नेगेटिव कोरिलेशन। तो यही ढूंढना है कि दोनों एक ही तरफ चल रहा है कि अलग-अलग चल रहा है। तो मैं क्या कर रहा हूं, मैं ये कर रहा हूं कि यार अगर एक्स अपने मीन से, मीन उसका ये है ट्वेंटी परसेंट, तो क्या हो रहा है सर, एक्स अपने मीन से मतलब x minus x bar sir ten percent से बढ़ गया और वाई सर ये तो कुछ भी नहीं हुआ। यस, तो बताओ एक जो स्टॉक है वो दस परसेंट से मूवमेंट हो रहा और एक स्टॉक तो हिला ही नहीं, तो दोनों का आपस में सर जीरो। यस, तो मैं कर क्या रहा हूं sir, x minus x bar को y माइनस वाई बार से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, दैट्स इट, कि दोनों एक डायरेक्शन में जा रहे हैं कि अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है, ओके। तो ये इन सबका टोटल किया तो कितना आ गया, हंड्रेड परसेंटेज। पर ये तो पांच साल का है तो डिवाइडेड बाय फाइव करूंगा तो ये आ गया माइनस ट्वेंटी परसेंटेज स्क्वायर। और सर इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाता है कोवेरियंस एक्स वाई। अच्छा, कोवेरियंस एक्स वाई क्या बोलता है सर? कोवेरियंस एक्स वाई ये बोलता है कि दोनों का आपस में जो मूवमेंट है ना वो नेगेटिव है, नेगेटिव नेचर पता लग गया नेगेटिव, पर हमें यूनिट फ्री आंसर चाहिए। तो कोरिलेशन के लिए इट मीन्स हम समझ नहीं पा रहे कि यार minus twenty percentage square, minus thirty, minus two hundred, minus five hundred, मतलब क्या लॉजिक है। माइनस तो समझ में आता है पर ये टू हंड्रेड फाइव हंड्रेड हमको पता नहीं होता, तो इसको हम डिवाइड कर देते हैं कुछ से। ओके, और डिवाइड करने के बाद डिवाइड सर किससे करते हैं, कोरिलेशन निकालने के लिए कोवेरियंस एक्स वाई को divided by standard deviation x और स्टैंडर्ड डेविएशन वाई से डिवाइड करते हैं। तो क्यों करते लॉजिक, लॉजिक यहां समझाने नहीं आया हूं। और आंसर आ गया माइनस पॉइंट सेवन वन। एक बात मैंने बताया था आपको कि correlation perfect positive plus one से माइनस वन के बीच में होता है। अगर इस रेंज में मैं रेंज बाउंड कर दूं तो मुझे समझ में आता है थोड़ा सा, ये थोड़ा समझ में आ रहा है सर कोरिलेशन माइनस पॉइंट सेवन है, मतलब इधर है, इसके लगभग नेगेटिव परफेक्ट नहीं, क्योंकि इसके बाहर नहीं होता। अगर कोई बोलेगा कोरिलेशन प्लस में है पॉइंट नाइन, मैं कहूंगा यहां है, मतलब कोई भी बोले, मैं कोई कहेगा कोरिलेशन पॉइंट फाइव, मैं कहूंगा यहां है, उससे समझ में आएगा कि यार परफेक्ट पॉजिटिव के ज्यादा पास में है या परफेक्ट नेगेटिव के ज्यादा पास में कि बीच में, मतलब एक रेंज बाउंड आंसर मिलता है मुझे। ओके, इसीलिए, इसीलिए हम कोवेरियंस को स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एक्स और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ वाई से डिवाइड करते हैं। ओके, तो कुछ है क्या स्पेशल? कुछ स्पेशल नहीं है सर, हमें करना कुछ नहीं होता। हमें दो स्टॉक का कोरिलेशन निकालना तो पहले कोवेरियंस निकालना पड़ेगा, और एक बार कोवेरियंस निकल गया तो फिर दोनों के स्टैंडर्ड डेविएशन से, अ, डिवाइड करना। That's it. कैलकुलेशन ये मैं करवा चुका हूँ, ये इसको पढ़ लोगे, ये काम की चीज़ है नहीं। और प्रोबेबिलिटी के बेसिस पे होगा तो क्या होगा और डिवाइड क्यों कर रहे हैं ये सब डिटेल में समझाया था, हमारे लिए काम का है ये वाला formula. Correlation X Y divided by equal to covariance X Y और standard deviation of X standard deviation of Y. ठीक है, ओके सर।
फिर एग्जाम्पल भी करवाया था, लेकिन इस बार किसको लेकर करवाया था? प्रोबेबिलिटी को लेकर। अब तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बस याद रखना कि जब यहाँ करोगे x minus x bar y minus y bar तो मल्टीप्लाई किससे कर देना? प्रोबेबिलिटी से। बाकी अब आपको रिलेशन निकाल, ये वाला एग्जाम्पल बहुत काम का है। यहां से तो भाई साहब क्या कॉन्सेप्ट निकल के आया था। तैयार हो? हाँ बोलो ना यार। हाँ सर, देखो ईयर दिया है, ओके सर, एक्स एक स्टॉक है और वाई स्टॉक है। अगर मैं आपसे कहूं, अगर मैं आपसे कहूं कि इस क्वेश्चन को देखकर क्या आप एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल सकते हो? हाँ सर। क्या आप स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल सकते हो? हाँ सर। क्या आप कोवेरियंस एक्स वाई निकाल सकते हो? हाँ सर। और क्या आप standard deviation, sorry correlation X Y निकाल सकते हो? Yes sir. और ये आपने निकाला, यहाँ एक्सपेक्टेड रिटर्न दोनों का निकाला, स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला और कोरिलेशन भी निकाल लिया। ये निकाल लिया है आपने, मैंने आपको होमवर्क दिया था, मतलब आपको कहा था चलो करके बताओ, आपने करके बता दिया था। अब काम की चीज, अब हमारा क्या टारगेट है? पॉइंट नंबर थ्री काम का है बेटे। अगर हम सेवेंटी परसेंट पैसा एक्स में लगाते हैं और थर्टी परसेंट पैसा हम वाई में लगाते हैं, तो बताओ पोर्टफोलियो का एक्सपेक्टेड रिटर्न क्या आएगा और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो क्या आएगा? Expected return of portfolio, standard deviation of portfolio. दो तरीके थे जो मैंने आपको समझाया। पहला तरीका है सर हर साल का वेटेड एवरेज निकाल लेते। वेटेड एवरेज आपको समझ में आता है, फिफ्टीन इंटू पॉइंट सेवन और टेन इंटू पॉइंट थ्री हर साल का। और फिर जो हर साल का निकलेगा वो हो गया मेरा पोर्टफोलियो, हर साल का निकल जाएगा। और फिर सर एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन तो निकाल ही सकते हैं, जो मैंने आपको करवाया था। तो मैंने हर साल का निकाल लिया वेटेड एवरेज, तो सर ये आ गया। अब जब ये पांच साल का मिल गया तो क्या एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकल सकता है? और इसने यस, और वो मैंने आपको टेबल से करवाया था। पोर्टफोलियो का नाम बच्चों को पसंद नहीं आ रहा था तो हमने लोगों ने जेड रख, रख लिया और उस हिसाब से हमारा एक्सपेक्टेड रिटर्न भी आ गया था और स्टैंडर्ड डेविएशन भी आ गया। ठीक, हाँ सर, बट मुझे यहाँ वो नहीं सिखाना, मुझे कुछ और सिखाना। सर क्या सिखाना चाहते हो जरा बताओ। अब यार क्वेश्चन ये, अब, अब सुनना सुनना सुनोगे सुनोगे सुनोगे। सर एक्स में मान लो अठारह परसेंट रिटर्न कमाएंगे और वाई में इलेवन परसेंट, वेटेड एवरेज करके निकाल लिया, मतलब इसका एवरेज निकाल लिया। और हमको मालूम है इसमें पॉइंट सेवन लगाना, इसमें पॉइंट थ्री नहीं लगाना है, तो क्या एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकल सकता है आराम से सर? एटीन इंटू पॉइंट सेवन और इलेवन इंटू पॉइंट थ्री।
पर क्या स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो भी निकल सकता है? निकल सकता है, यहाँ खेल हुआ था। और सर स्टैंडर्ड डेविएशन ये निकला, ये निकलेगा क्या? हाँ, हमारे पास शॉर्टकट था। पहले एक्सपेक्टेड रिटर्न हमने निकाल लिया और वो आ गया 15.90, वो ऐसे भी 15.90 आ रहा था तो उसकी कोई समस्या नहीं है 15.90। अब फिर हमने कहा कि हम स्टैंडर्ड डेविएशन के लिए ये टेबल नहीं बनाना चाहते, हम सिंपल तरीके से करना चाहते, तो हमने 15.9 निकाला। अब सुनो ध्यान से दोनों, क्या मुझे इसका स्टैंडर्ड डेविएशन मालूम है ए का? हाँ। उसमें कितना पैसा लगाना मालूम है? यस। क्या स्टैंडर्ड डेविएशन बी का मालूम है? यस। कितना पैसा लगाना है वो भी मालूम है। क्या दोनों के बीच में कोरिलेशन मालूम है? हाँ। तो बोले एक सिंपल सा फॉर्मूला है और वो फॉर्मूला था, याद करो याद करो याद करो याद करो, वो था sir A plus B square. और सर ये तो हमको आता है ए स्क्वायर, तो वही मैंने किया। मुझे तो standard deviation of A B निकालना है ना, और वेरिएंस निकालना है। एक्चुअली वेरिएंस ही कैलकुलेशन के लिए वेरिएंस ही इंपॉर्टेंट है। तो सर वेरिएंस ऑफ ए और वेट ऑफ ए स्क्वायर, बस यहाँ A square B square two A B यही काम कर रहे हैं, बस साथ में वेट निकाल लगा रहा है। मतलब sir standard deviation of A square weight of square B, ठीक है सर ये बात समझ में आ गई। बस लास्ट में हम किससे मल्टीप्लाई कर देते हैं? कोरिलेशन से। सर कोरिलेशन से क्यों मल्टीप्लाई करते हैं? प्लीज अभी बात ना करें तो ज्यादा अच्छा। ओके सर, और आंसर आ गया 2.128। तो आगे से हमारे लिए फॉर्मूला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे से जो भी कैलकुलेशन होगा वो इस हिसाब से होगा। ठीक है, चले आगे। ठीक, सेम क्वेश्चन सर, ये था, ये था, स्टैंडर्ड डेविएशन दे दिया, कोवेरियंस, कोवेरियंस दिया हुआ है सर, तो कोरिलेशन तो निकाल सकते हैं। हाँ, कैसे निकालते हैं कोवेरियंस? सर कोवेरियंस दिया है हमको निकालना कोरिलेशन एक्स वाई, तो हमारा फॉर्मूला था कोवेरियंस ए बी या कोरिलेशन ए बी निकालना, standard deviation of A into standard deviation of B, यही तो फॉर्मूला है सर, कोरिलेशन ए बी का फॉर्मूला। ठीक है, अब ध्यान से कुछ समझाने की कोशिश कर। ओके सर, तो सर हमें एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकल जाएगा, standard deviation of portfolio sir आपने फॉर्मूला बताया था, अब, अब सुनना ध्यान से sir, two into standard deviation of A into weight of A into standard deviation of B into weight of B into correlation A B. अब मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि क्या मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, सबसे पहले टू लिख लेता हूं, ठीक है सर टू, फिर वेट ऑफ ए को पहले लिख देता हूं और वेट ऑफ बी को उसके बाद, तो बचा क्या? तो इसके बाद बचा standard deviation of A, standard deviation of B, correlation A B. ऐसा मैंने क्यों करवाया कि वेट ऑफ ए और वेट ऑफ बी पहले लिख के बचा हुआ बाद में, क्योंकि अगर आप कोवेरियंस का फॉर्मूला देखोगे तो यही तो कोवेरियंस आ गया है sir, standard deviation of A into standard deviation of B into correlation A B.
तो मैंने यहाँ ये अलग से दिखा दिया और इसका नाम क्या लिखा, कोवेरिएंस। तो मैंने कहा यार और एक फॉर्मूला है भाई, क्या निकाल रहे हैं हम लोग, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो। क्या फॉर्मूला है sir, standard deviation of A square weight of A square, standard deviation of B square weight of B square, two into weight of A into weight of B into covariance A B. वाह, आगे तो कैलकुलेशन कर लोगे। Okay sir, question number six, example number six cut कर देना, नहीं करना। Okay sir, sir example number seven cut कर देना, जरूरत नहीं है, जो होमवर्क दिया उसको क्या करोगे। एग्जाम्पल नंबर एट, हाँ यहाँ से कॉन्सेप्ट चालू हो रहा है, यहाँ से कॉन्सेप्ट चालू है। अब यार कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। तीन टाइप के कोरिलेशन, एक है परफेक्ट पॉजिटिव, एक है परफेक्ट नेगेटिव और एक है ना तो परफेक्ट पॉजिटिव ना तो परफेक्ट नेगेटिव। तो सबसे पहले जो बात हो रही है, अगर दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट पॉजिटिव है, परफेक्ट पॉजिटिव, परफेक्ट पॉजिटिव का मतलब सर एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ेगा, तो ऐसे स्टॉक में कभी पैसा मत लगाओ, क्योंकि कोई रिस्क कटने वाला नहीं है, वेटेड एवरेज ही होगा। इसका मतलब दो स्टॉक में मैंने पैसा लगा दिया है और दोनों एक साथ डूबते तो काहे का रिस्क, डाइवर्सिफिकेशन का कोई मतलब नहीं है। आप ऐसे स्टॉक्स में पैसा लगाओ कि एक गिरेगा तो दूसरा बचा लेगा, रिस्क कम करना है। तो बस यही मैंने आपको बताया कि अगर कोरिलेशन दो स्टॉक के बीच में परफेक्ट पॉजिटिव है तो रिस्क ऑफ पोर्टफोलियो कैसे निकालते, कैसे निकालते वो बता दिया। तो सर सिंपल वेटेड एवरेज निकालना, standard deviation of A, sir वो ए प्लस बी स्क्वायर वाला चला सकते हैं कि चला सकते हैं, पर मत चलाना, जरूरत नहीं। अगर परफेक्ट पॉजिटिव है तो वेटेड एवरेज आता है। ओके, तो यही समझाया मैंने इस क्वेश्चन में। सबसे पहले एक्सपेक्टेड रिटर्न निकला है और स्टैंडर्ड डेविएशन बड़े वाले फॉर्मूले से भी निकल सकता है, ए प्लस बी स्क्वायर से, पर परफेक्ट पॉजिटिव तो मत लगाओ बड़ा वाला फॉर्मूला, सिंपल करो standard deviation of A into weight of A, standard deviation of answer आ जाएगा। ओके, मेन क्या है, क्या रिस्क कट सकता है, रिस्क नहीं कट सकता। और फिर बात हुई क्या परफेक्ट नेगेटिव है, तो भैया रिस्क कट के जीरो हो सकता है। वो दो चीजों पर डिपेंड करता है। पहले समझो, एक्सपेक्ट रिटर्न निकला है दोनों का, स्टैंडर्ड डेविएशन निकला और परफेक्ट नेगेटिव है, ठीक है sir, perfect negative minus one है। तो सर साठ परसेंट ए में लगाया, चालीस परसेंट बी में, तो कितना आएगा रिटर्न सर, twenty six percent. Okay, और सर स्टैंडर्ड डेविएशन कितना आएगा, आप सुनना ध्यान से, स्टैंडर्ड डेविएशन कितना, अगर परफेक्ट नेगेटिव चाहो तो आप छोटा वाला फॉर्मूला लगा सकते हो, पर यहाँ प्लस की जगह, यहाँ प्लस की जगह यहाँ क्या लगाना पड़ेगा, माइनस यूज करना पड़ेगा।
और इसका आंसर अगर किसी कंडीशन में माइनस में आया तो माइनस इग्नोर कर देना, क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन कभी माइनस में हो ही नहीं, ठीक है। पर मैं आपको सलाह दूँगा ये वाला फॉर्मूला लगाकर आप ये वाला फॉर्मूला लगाना ए प्लस बी स्क्वायर, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने कभी भी ये छोटा वाला फॉर्मूला यूज नहीं किया, ठीक है। तो अगर दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव है तो क्या रिस्क कम किया जा सकता है या रिस्क जीरो किया जा सकता है? पर सर यहाँ तो जीरो नहीं आया। बेटे जीरो नहीं आया उसकी वजह दो कंडीशन होना चाहिए, एक तो परफेक्ट नेगेटिव भी होना चाहिए और इन दोनों में पैसा इस तरह से लगाना है, इन दोनों का वेट इस तरह से लिखना है ताकि ये हमारा स्टैंडर्ड डेविएशन जीरो आ जाए। फिर से बोल रहा हूं, एमपीटी बोल रहा है दो स्टॉक के बीच में कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव होना चाहिए, यस, और इस तरह से वेट लगाना चाहिए, ऑप्टिमम वेट होना चाहिए ताकि ये मेरा डेविएशन जीरो आ जाए। और वेट का भी फॉर्मूला है, डेरिवेशन इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आपको वेट ऑफ ए निकालना, ए में कितना पैसा लगाना है, तो दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड, दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन, तो ए का वेट आ जाएगा। और सर बी में कितना वेट, दो ही स्टॉक की तो बहुत बात हो रही है, तो बी में कितना, one minus weight of A. Okay sir, यही बात मैंने यहाँ लिखा। इसको कौन सा बोलते हैं सर, इसको बोलते हैं zero risk portfolio. Okay okay sir, आगे चले। यस, तो अब आपको यहाँ जीरो रिस्क पोर्टफोलियो बनाना आराम से करना, ये वाला एग्जांपल अच्छा है। सर इसमें 25 और 40 है, इसमें 10 और 18 है, ठीक है, कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव है, तो आप जीरो रिस्क पोर्टफोलियो बनाइए। सबसे पहले वेट निकालिए कि ए में कितना लगाना, बी में कितना लगाना। तो वेट का फॉर्मूला क्या है सर, स्टैंडर्ड है दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ बी और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ ए, और वैसे निकाला तो इसमें लगाना है पॉइंट सिक्स फोर, इसमें लगाना पॉइंट थ्री सिक्स। ओके, ए में लगाना पॉइंट सिक्स फोर, बी में लगाना पॉइंट थ्री सिक्स, तो उससे एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकला। और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो, बच्चे परेशान हो गए थे, उनका जीरो आ रहा था तो वापस कैलकुलेट कर रहे थे, भाई वही तो पढ़ रहे हैं हम लोग। आंसर क्या आएगा, जीरो ही आएगा। जीरो आने में दो कंडीशन है, कोरिलेशन क्या होना चाहिए, परफेक्ट नेगेटिव, ठीक है, कोरिलेशन परफेक्ट नेगेटिव होना चाहिए। और वेट कैसे होना चाहिए, वेट इस तरह से निकाला हुआ होना। और प्लीज परफेक्ट नेगेटिव है तो प्लीज बड़ा वाला फॉर्मूला ही लगाना, नहीं तो इंस्टीट्यूट नंबर काटेगा तो मैं जिम्मेदार नहीं रहूँगा।
अच्छा परफेक्ट पॉजिटिव है तो वेटेड एवरेज। सर ना तो परफेक्ट पॉजिटिव है, हम्म, ना तो परफेक्ट नेगेटिव। परफेक्ट नेगेटिव होता तो रिस्क जीरो हो जाता, तो भी क्या weight sorry risk of portfolio zero हो सकता है? जीरो नहीं हो सकता, पर मिनिमम हो सकता है, मतलब कम से कम रिस्क रिड्यूस हो सकता है। इसको बोलते हैं minimum risk portfolio, minimum risk portfolio. अगर कोरिलेशन ना तो प्लस वन है ना तो माइनस वन है तो रिस्क घट के जीरो नहीं तो हो सकता, पर कम तो जरूर हो सकता है, लेकिन शर्त वही है। वेट कैसे निकालोगे? वेट ऐसे ही निकालना पड़ेगा आपको, ठीक है, ओके सर। तो सर वेट निकालने का फॉर्मूला डेंजर है, दूसरे का स्टैंडर्ड डेविएशन डिवाइडेड बाय दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन किया, दूसरे का स्टैंडर्ड, पर डेविएशन की जगह आपको क्या लिखना पड़ेगा? Variance minus covariance A B और minus two covariance A B, ठीक है। ये फॉर्मूला लर्न करना पड़ेगा आपको, तो प्लीज कर लेना, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, ये करवाया हूँ, बहुत अच्छे से करवाया, ठीक है सर। तो अब क्वेश्चन, अब क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है, कॉन्सेप्ट हमारा खत्म हो गया इससे रिलेटेड, तो चलो क्वेश्चन करते हैं। हाँ जी, देखिए क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन ये जो दिखाई दे रहा है क्वेश्चन नंबर नाइन, अगर देखोगे तो इसमें कुछ करना नहीं है, इसमें कोवेरियंस निकालना, कोरिलेशन निकालना, मतलब सिर्फ कैलकुलेशन है। यस, क्या हमारे आईसीएआई के मॉड्यूल का क्वेश्चन है? यस, टी वाई के सिक्स, सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स। और चाहो तो आप प्रैक्टिस के लिए ठीक है, बट छोड़ भी सकते हो। यस, एग्जाम्पल में मैं सब कुछ करूँ। सर क्वेश्चन नंबर टेन, इसमें भी कोवेरियंस निकालना और कोरिलेशन निकालना। सर कट कर देते, नहीं करते सर, ठीक है चलेगा। Three assets portfolio, three assets portfolio sir, ऐसे स्टॉक, हम्म, ऐसा पोर्टफोलियो, अभी तक हमने क्या पढ़ा था सर, ऐसे पोर्टफोलियो जिसमें दो ही स्टॉक्स हो। सर ऐसे भी पोर्टफोलियो बना सकते कि जिसमें तीन स्टॉक्स हैं, बना सकते हैं सर। उसका एक्सपेक्टेड रिटर्न कैसे निकालते हैं? वेटेड एवरेज। सर उसका स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकालते? क्या एग्जाम में आया हुआ है? नहीं। पर क्या इसकी जरूरत पड़ेगी? यस, आगे एक टॉपिक आएगा systematic risk and unsystematic risk, जिसमें इसकी जरूरत पड़ेगी। और फॉर्मूला यूज होता है A plus B plus C square, मतलब sir A square B square C square, two A B, A और बी, मतलब आप कॉम्बिनेशन बनाओगे ए का बी के साथ, ए का सी के साथ, बी का सी के साथ, बन जाएगा। तो कुछ स्पेशल है नहीं है अगर ये कहा जाए तो, पर इस पे क्वेश्चन नहीं है तो ज्यादा बात नहीं करूँ। एग्जाम्पल करवाया था, चाहो तो करना, चाहो तो आप इसको स्किप कर सकते।
अब क्वेश्चन बना रहा है, अब हम लोग तैयार हो चुके हैं। यस, तो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है आपके को, क्वेश्चन नंबर टू। और क्या ये AFM मॉड्यूल का क्वेश्चन है? Yes, T Y K four, page number six point six five. इसमें ना सबसे पहले उन्होंने मांगा है एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑन पोर्टफोलियो, और आप पैसा कितना लगा रहे हैं सर? फोर्टी परसेंट एक्स में लगा रहा है, इसमें लगा रहा है फोर्टी परसेंट और इसमें लगा रहा है सिक्सटी। पर दिक्कत क्या है, उसने, अ, इंडिविजुअल स्टॉक का, इंडिविजुअल स्टॉक का एक्सपेक्टेड रिटर्न नहीं दिया। सर ये टेन परसेंट और सिक्सटीन परसेंट है, टेन परसेंट और सिक्सटीन परसेंट है, ईयर का है, ये दो हज़ार सोलह का है, दो हज़ार सत्रह का, और आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न निकालना है। ओके, तो मैं सीधा भी कर सकता था कि सर कैसे कर सकते थे एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो में इसका, इसका एवरेज कर देता, इसका एवरेज कर देता और पॉइंट फोर पॉइंट सिक्स कर देता, काम हो जाता। बट उन्होंने आपसे स्टैंडर्ड डेविएशन भी मांगा है और हर एक स्टॉक का मांगा है। टेबल बना लेते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन टेबल बना लीजिए। अगर आप टेबल बना लेते तो इसका एक्सपेक्टेड रिटर्न इसका भी निकल जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन दोनों का निकल जाएगा, कोवेरियंस निकल जाएगा, कोरिलेशन निकल जाएगा। ठीक है, तो ये टेबल मैंने बनाया है, एक्स लिखा है, वाई लिखा है, एक्सपेक्टेड रिटर्न निकल गया दोनों का, स्टैंडर्ड डेविएशन निकल गया दोनों का, और कोवेरियंस भी निकल गया। ठीक, अब जो जो पूछेगा वो वो निकाल लेंगे। तो सर क्या क्या पूछा, प्लीज ये क्वेश्चन कर लेना। ओके, तो सर अब हमको क्या निकालना, सबसे पहले एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो, तो वो हमने निकाल लिया फोर्टीन पॉइंट टू। उसके बाद स्टैंडर्ड डेविएशन वो भी निकल गया। टेबल एक बार टेबल बना लेना, उसके बाद यहाँ लिख देना। उसके बाद सर कोवेरियंस ऑलरेडी निकाल चुके हैं, कोरिलेशन निकाल लिया, और फिर स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो पूछा वो निकाल लिया। ठीक है सर, इसको हमें एलडीआर क्वेश्चन में डाले कि नहीं डाले जरूरत नहीं है, इसलिए जरूरत नहीं है क्योंकि नॉर्मल क्वेश्चन है। आप अगर आप दो महीने बाद भी बनाओगे ना तो ये क्वेश्चन आप बना लोगे, इसलिए इसे छोड़ सकते हो। अभी मैंने एलडीआर के लिए एक भी क्वेश्चन नहीं, ये नहीं कहा कि देख लेना, अभी बोलूँगा आगे, उसको आपको स्पेसिफिकली देखना पड़ेगा। ओके, ये भी क्वेश्चन आईसीएआई का फेवरेट क्वेश्चन है। और सर ये भी क्या मॉड्यूल का क्वेश्चन है? यस, टी वाई के थ्री, पेज नंबर six point six five. Sir इसमें क्या बात है, इसमें मिस्टर ए एक लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कर रहा है, इस एक लाख रुपए से हमें कोई लेना देना नहीं।
He selected two security B और डी। अच्छा, इस बार उन्होंने एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाल लिया। बोले एक है स्टॉक बी और एक है स्टॉक बी, उसका एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया और उसका स्टैंडर्ड डेविएशन दिया, और दोनों के बीच में कोरिलेशन कितना दिया, पॉइंट वन फाइव। सवाल यह है कि standard deviation of portfolio calculate करने के लिए बड़ा वाला फॉर्मूला लगेगा कि छोटा वाला? सर बड़ा वाला। छोटा वाला फॉर्मूला मतलब सिंपल वेटेड एवरेज, वो कब लगता है जब परफेक्ट पॉजिटिव दिया हो। तो अब ये बी और डी को मिलाकर, टोटल मिलाकर चार पोर्टफोलियो बना रहा है और बोला कि बताइए एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो क्या होगा। सुनना ध्यान से। उनका कहना यार मान लो पूरा पैसा हमने बी में लगा दिया, पूरा की पूरा पैसा बी में लगा दिया, तो बताइए एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना आएगा, बारह परसेंट। अच्छा पूरा पैसा बी में लगा दिए तो सर एक्सपेक्टेड रिटर्न कितना आएगा, बारह परसेंट, और डेविएशन कितना आएगा, दस परसेंट। ठीक, अब इन्हीं दो स्टॉक से और एक दूसरा पोर्टफोलियो बना रहा है कि यार कुछ पैसा हम बी में लगाए और कुछ पैसा डी में लगाए, तो एक्सपेक्टेड रिटर्न और स्टैंडर्ड डेविएशन। तो वो दो स्टॉक में आप अलग-अलग पैसा लगाकर, सर इस एक लाख का कोई मतलब नहीं है, वेट उसने दिया उसके हिसाब से आप काम, और पूछा कि कौन सा बेस्ट है और कौन सा रिस्क के हिसाब से कौन सा अच्छा और रिटर्न के हिसाब से कौन सा अच्छा, तो सिंपल है वो आप आराम से बता दो। सेम क्वेश्चन ये भी था सर, इसको कट कर दे के कट कर दो, पक्का कट कर दो, काम करें। सर ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है आपके P Y K seven page number six point six six. इसमें भी एक लाख रुपए बोला है तो ये पैसा ये हमारे काम का नहीं है। सर ए बी सी और एक्स वाई जेड में पैसा लगाना ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उन्होंने सर इस बार प्रोबेबिलिटी दिया तो इसको यूज करके दोनों का एक्सपेक्टेड रिटर्न निकल जाएगा, स्टैंडर्ड डेविएशन निकल जाएगा। आपको कमेंट करना है क्या रिस्क ऑफ इन्वेस्टमेंट, मतलब आपको रिस्क निकाल के बताना है दोनों का, सर निकल जाएगा ये। ये देखो यहाँ ध्यान से देखना, ये सर स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाला, एक्सपेक्टेड रिटर्न भी निकाला। अब ध्यान से समझना, अगर कमेंट करना है तो एक्सपेक्टेड रिटर्न किसका अच्छा है दोनों में, सर एबीसी का, और स्टैंडर्ड डेविएशन किसका है, एक्स वाई जेड का। और बोला, बोल रहा है कमेंट करो, तो कमेंट क्या करना, आपको यही बताना कि एक्सपेक्टेड रिटर्न एबीसी का अच्छा है और रिस्क एक्स वाई जेड का अच्छा है। अगर हम रिटर्न के एंगल से सोचे तो हमें एबीसी में पैसा लगाना चाहिए, ज-, एक हायर रिटर्न, और रिस्क के एंगल से सोचे तो हमें, अ, किसके एक्स वाई जेड में पैसा लगाना चाहिए। जबरदस्ती कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन मत निकालना जब तक बोलेगा।
अब वो बोल रहा है कि मान लो यार हम इक्वल प्रोपोर्शन में पैसा लगाते दोनों में पॉइंट फाइव पॉइंट फाइव, तो फिर आप एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो बताइए। तो इसके लिए हमें कोवेरियंस, कोरिलेशन सब निकालना पड़ेगा और उसके बाद एक्सपेक्टेड रिटर्न ऑफ पोर्टफोलियो निकालना पड़ेगा और स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो निकालना। खास बात सुनना, एक्सपेक्टेड रिटर्न में बहुत ज्यादा चेंज नहीं हुआ है, लगभग 12% के आसपास है, पर पोर्टफोलियो में पैसा लगाने से डेविएशन सिर्फ 1.25 हो गई। तो अगर इस एंगल से देखो तो हमारे लिए पोर्टफोलियो बहुत अच्छा है, क्योंकि पोर्टफोलियो का रिटर्न तो लगभग ठीक है, लेकिन एबीसी या एक्सवाईजेड में पैसा लगाने की अपेक्षा दोनों में लगाते हैं ना यार, रिस्क जो है वो बहुत ज्यादा रिड्यूस हो जाए। ये समझाना था, यही कंपैरिजन करके बता दोगे। आपके AFM मॉड्यूल का क्वेश्चन है, प्लीज देख लेना, ये मैंने करवाया था और मेरे ख्याल से अब कर लोगे। अच्छा, ऑप्टिमम वेट, इस पॉइंट में ना, इस क्वेश्चन में ना उन्होंने कैलकुलेट ऑप्टिमम वेट्स मैंने बोल दिया, और कोरिलेशन सबसे पहले देखो क्या कोरिलेशन कितना दिखाई दे रहा है। सर कोरिलेशन हमने निकाला नहीं, अगर कोरिलेशन निकालोगे तो आपको समझ में आएगा कि यार कोरिलेशन ये है तो कितना है, पॉइंट नाइन नाइन है, मतलब परफेक्ट नेगेटिव नहीं है। तो वेट निकालने का बड़ा वाला फॉर्मूला लगेगा और वेट निकालने का फॉर्मूला आप लगा दें, ठीक है, ओके सर। ये क्वेश्चन आपके आईसीएआई का के मॉड्यूल, AFM मॉड्यूल का तो नहीं है, पर एग्जाम में आया था। और ये क्वेश्चन आपको रिवीजन करने का बनता है। इस क्वेश्चन में कैलकुलेशन मिस्टेक होने का बहुत ज़्यादा चांसेस है। जितने भी क्वेश्चन मैंने अभी तक, जितने भी एग्जाम्पल्स और क्वेश्चन बोला है, अगर आपको लिखकर सॉल्व करना, प्लीज सुनना मेरी बात, अगर आपको लिखकर सॉल्व करना है तो इस क्वेश्चन को लिखकर सॉल्व कर लेना। उसकी वजह है क्योंकि लिखकर हम सॉल्व क्यों करते हैं, सिर्फ एक ही वजह, कैलकुलेशन मिस्टेक ना हो। इस क्वेश्चन में 100% आपका कैलकुलेशन मिस्टेक होगा, होता है, अगर आप टाइम पकड़ लीजिए और उस टाइम के अंदर अंदर करते हैं। सर इस क्वेश्चन में क्या खास बात है? कुछ खास बात नहीं है, क्योंकि ये रुपीज में दे रखा है तो सबसे पहले आपको इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना पड़ेगा, डिविडेंड है नहीं है। और एक बार परसेंटेज में कन्वर्ट हो गया तो फिर आपको रिस्क और रिटर्न निकालना है, निकल जाएगा। और उन्होंने बताया भी है कि हम एक पोर्टफोलियो भी बना रहे हैं इन दोनों को मिलाकर, जिसमें 60% ए में लगाएँगे, 40% बी में लगाएँगे, तो फिर आपको कोवेरियंस भी निकालना पड़ेगा, कोरिलेशन भी निकालना पड़ेगा, फिर पोर्टफोलियो का एक्सपेक्टेड रिटर्न। और मतलब ये सर ये कंप्लीट क्वेश्चन हुआ। यस प्लीज, अगर अभी आप रिवीजन कर रहे हो मेरे साथ तो ये क्वेश्चन प्लीज बनाकर देखना, बनाना इस क्वेश्चन को, बहुत अच्छा क्वेश्चन।
ठीक है, यस ठीक है सर। और एक कॉन्सेप्ट आया था एफिशिएंट सिक्योरिटीज या efficient portfolio and optimum portfolio. Sir वो क्या चीज है, या इसको मिनिमम वेरिएंस पोर्टफोलियो भी बोलते हैं। सर वो क्या चीज थी? वो ऐसा था, मैं याद दिला देता हूँ, काटने वाला था। मतलब सर समझाओ, एफिशिएंट का मतलब जो स्टॉक्स एक जैसे, एक बात बता रहा, एक बात मैंने ये बताया था कि, कि यार आपको दो स्टॉक सेलेक्ट करना का आपस में कोरिलेशन क्या होना चाहिए, नेगेटिव। पर सर बहुत सारे स्टॉक्स हैं तो किस किस को सेलेक्ट करेंगे? बोले सुनो, पहला काम है कि आप ऐसे स्टॉक्स जिसको देखते ही काट सकते हैं उसको तो हटा ही दो, मतलब जो इनएफिशिएंट स्टॉक है उसको हटाओ। मैं बहुत ज्यादा स्टोरी नहीं सुनाऊँगा। अगर ए में रिटर्न कितना दिखाई दे रहा है, 15%, मैंने टोटल मिलाकर 6 स्टॉक्स उठाया हूं, ठीक है सर। ए में 15% का रिटर्न है और एफ में भी तो 15% का रिटर्न है, दोनों में 15% की कमाई हो रही है, पर इसमें डेविएशन है 8% और इसमें डेविएशन है 9%। तो अगर मैं कहूँ यहाँ रिस्क ज्यादा है, कमाई तो 15 ही परसेंट है, और यहाँ रिस्क कम है और कमाई इसमें भी 15% है, तो सर ये स्टॉक हमारे लिए इनएफिशिएंट हो जाएगा। ठीक, मतलब जहाँ सेम रिटर्न है पर यहाँ लोअर स्टैंडर्ड डेविएशन है, तो स्टॉक ए मेरे लिए एफिशिएंट स्टॉक आएगा। यार स्टॉक एफ तो इनएफिशिएंट है, उसको कट करो। डेविएशन की बात करो, यहाँ भी 10% डेविएशन है, यहाँ भी 10% डेविएशन है। सर यहाँ रिटर्न 20 और यहाँ 22, कौन सा वाला कट कर देंगे? सर ये वाला स्टॉक जो होगा ये कट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ दोनों में रिस्क सेम है पर इसमें रिटर्न कम है, इसमें रिटर्न ज्यादा है, तो ये वाला कट कर देंगे। ये वाला स्टॉक इनएफिशिएंट। हाँ सर ये वाला इस काम भी मैंने करवाया था, ठीक है, तो बहुत ज्यादा मुश्किल था नहीं, एक एग्जाम्पल लिया था मैंने, इस, इस एग्जाम्पल की बात करते हैं। एग्जाम्पल नंबर 13, सर उसमें क्या था, इसमें 13 है और इसमें 18 है, वो मैंने काट दिया होगा, मेरे ख्याल से आप काट दिए। इसी यहाँ भी 5, यहाँ भी 5, यहाँ 13, यहाँ 14, तो ये वाला मैंने काट दिया था, जिनको पासबुक है उनको समझ में आ रहा होगा। ओके सर, और यहाँ सर यहाँ कितना 18 और यहाँ भी 18, 18, 18, पर यहाँ डेविएशन है 7, यहाँ 6 है, तो इसको भी कट दिया था। और इसके बाद इसमें से कट नहीं सकता था। बच्चों ने पूछा था सर काटा क्यों नहीं जा सकता, तो मैंने ये बताया था शुरू से चलते हैं, यहाँ सबसे कम डेविएशन तो रिटर्न भी कम, सर उसके बाद डेविएशन ज़्यादा, ये वाला ज़्यादा तो रिटर्न भी ज़्यादा, सर उसके बाद और डेविएशन ज़्यादा तो रिटर्न भी ज़्यादा, सर उसके बाद और डेविएशन ज़्यादा तो रिटर्न भी ज़्यादा। तो अब सर हम कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन से काम नहीं कर सकते कि करेंगे ना भाई, पर पहला काम है कि आप कौन से स्टॉक निकाल लो, एफिशिएंट, एफिशिएंट, और इसमें से बेस्ट चुनो जिसको बोलते हैं ऑप्टिमम। ये स्टॉक था इनएफिशिएंट, मैंने बताया भी था कि लैंग्वेज कैसे लिखना है, लैंग्वेज वो आपको पता है कैसे लिखना है। अब इसमें से हम बेस्ट निकालेंगे, सबसे अच्छा, उसको निकालने के दो तरीके। एक तो सीवी के बेसिस पे जिसका लोअर सीवी होगा वो हम एक्सेप्ट करें, तो सीवी के बेसिस पे भी काम कर सकते हैं, on the basis of CV, और सीवी निकालना आता है, और सीवी में सबसे कम सीवी किसका है सर, इसका है, तो हमारे लिए बेस्ट कौन सा होगा, स्टॉक ई। दूसरा किस बेसिस पे सर, दूसरा on the basis of Sharpe ratio, याद रखना ये शार्प रेशियो और भी जगह काम आएगा। और Sharpe ratio expected return minus R F divided by standard deviation, मतलब जो एक्स्ट्रा मिल रहा है वो कितने, मतलब इतना जो रिस्क ले रहा है ना उसके पीछे एक्स्ट्रा कितना मिल रहा है, extra return divided by total risk, या रिस्क बोल दो। ओके सर, तो सर यहाँ एक, यहाँ वन के पीछे वन परसेंट रिस्क के पीछे वन पॉइंट सिक्स परसेंट एक्स्ट्रा मिल रहा है, और यहाँ वन के पीछे टू एक्स्ट्रा मिल रहा है रिस्क प्रीमियम, और यहाँ सर वन के पीछे वन पॉइंट वन सेवन, ये डिवाइड कर रहा हूं तो वन समझ रहे हो ना, तो सर एक्स्ट्रा किसमें ज्यादा मिल रहा है, सर एक्स्ट्रा इसमें ज्यादा मिल रहा है वन पॉइंट सिक्स। तो कौन सा ऑप्टिमम हुआ, stock E, highest Sharpe ratio होना चाहिए। शार्प रेशियो आगे भी काम आएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, क्या ये हमारा टी वाई के फाइव सिक्स पॉइंट सिक्स फाइव हमारे स्टडी मैट का क्वेश्चन है, न्यू वाला। अब जरा इसको देखो कौन सा कट सकता है। सर जब आप देखते हैं तो आप क्या देखते हो, सबसे पहले मैं रिटर्न देखता हूँ, एक जैसा रिटर्न, सर ये भी आठ है, ये भी आठ है, ये भी आठ है, तो सर ये आठ सिर्फ चार परसेंट का रिस्क है, इसमें पांच परसेंट और इसमें छह, तो ये भी कट हो गया और ये भी कट। स्टॉक ए इज एफिशिएंट, मैंने कहा स्टॉक बी और stock F is in are inefficient because A जो है वो कम रिस्क में सेम रिटर्न प्रोवाइड कर रहा है। ये लैंग्वेज आपको लिखना पड़ेगा प्लीज। और क्या कट सकता है, तो अब देखो और क्या सर, ये चार और चार, तो स्टॉक डी भी कट कर दो, क्योंकि चार पे ज्यादा रिटर्न, चार पे कम रिटर्न, तो वही मैंने यहां लिखा। तो हमारे लिए एफिशिएंट कौन सा हो गया, ए, और कौन सा सी, और कौन सा ई। ठीक है, ओके, और दूसरा बोल रहा एज्यूमिंग परफेक्ट कोरिलेशन नहीं है, ये परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन है, पॉजिटिव कोरिलेशन। अब सुनना ध्यान से, उनका ये कहना है कि अगर हम ऐसा कर ले कि 75% पैसा ए में लगाए और 25% सी में लगाए, तो क्या पोर्टफोलियो का रिटर्न और रिस्क बता सकते हो? यस सर। 75% ए में लगाया, 25% सी में लगाया, तो पोर्टफोलियो का रिटर्न है 9% और रिस्क है 6%। ठीक। अब उसका कहना, इसका कंपैरिजन आप ई से कीजिए। ई कहाँ गया? यहाँ तो रिस्क पांच ही परसेंट, रिटर्न तो 9% है, आप पोर्टफोलियो में लगा रहे तो भी 9 ही मिल रहा है, और अगर आप ई में लगा रहे तो भी 9 ही मिल रहा है, पर यहाँ से 5% का डेविएशन है, जबकि पोर्टफोलियो में डेविएशन कितने का आया सर? 6% का आया। तो भाई आप ई में लगाओ ना, पोर्टफोलियो बनाने की क्या जरूरत, ठीक है। और परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन लिखा हुआ है, इसलिए हमने छोटा वाला फॉर्मूला लगाया था स्टैंडर्ड डेविएशन। ठीक है जी, चलिए आगे। ये क्वेश्चन कट कर दीजिए, जरूरत नहीं है। क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 50। अब ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन आपको करना पड़ेगा, और ये मेरा पहला क्वेश्चन है, एलडीआर क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन। इसको आपको एग्जाम से एक दिन पहले देखना ही पड़ेगा, देखना ही पड़ेगा। क्वेश्चन क्या, क्वेश्चन बड़ा भी है। बोले सर एक्स कंपनी लिमिटेड 1 अप्रैल 2009 को कुछ शेयर्स में पैसा लगाया। ओके सर, इसमें 2 लाख रुपए लगाया एक कंपनी एम लिमिटेड, और इसमें 1,50,000 लगाया, ठीक है। और नंबर ऑफ शेयर्स कितना है सर? 1000 शेयर्स। उस हिसाब से एक शेयर का मार्केट प्राइस यहाँ कितना है? 200। सर कॉस्ट पर शेयर भी बोल सकते हैं, कॉस्ट भी बोल सकते हैं, कॉस्ट। और यहाँ कितना है? 300। हालांकि फेस वैल्यू 100 और 10 रुपए दिया। इसका मतलब 1 अप्रैल 2009 को जब मैंने शेयर खरीदा रहा होगा 200 रुपए का और यहाँ 300 रुपए का, 300 रुपए या 30 रुपए वो देखना पड़ेगा। सर देख लो ना, कैलकुलेटर तो है आपके पास। 1,50,000 डिवाइडेड बाय 500, 300 रुपए, ठीक है। अब बोले जब मैंने शेयर खरीदा था तो 200 रुपए का और 300 रुपए का, ठीक है भाई समझ में आ गया। आगे चले, टोटल पैसा लगा 2 लाख और 1,50,000, 3,50,000। फिर आगे लिखा हुआ है इन सितंबर 2009 10% डिविडेंड दिया है एम लिमिटेड ने, तो फेस वैल्यू कितना सर? फेस वैल्यू है 100, 100 का 10% यहाँ हो गया 10 रुपए। और ऐसे ही इसने डिविडेंड कितना दिया सर? 30%, फेस वैल्यू 10, 10 का 30% कितना हो गया? 3 रुपए।
तो ये किसने डिविडेंड दिया है सर? ये एम लिमिटेड ने और ये एन लिमिटेड, ठीक है, ओके। और लास्ट में प्राइस क्या हुआ? बोले लास्ट में यहाँ प्राइस हो गया दो सौ बीस रुपए और दो सौ नब्बे रुपए। तो ये कौन से ईयर का है सर? वो इस साल का, यहाँ से यहाँ तक इस साल का दिया हुआ। मांग क्या रहा, अभी मैं सिर्फ इस, इसकी बात नहीं पढ़ रहा हूँ, उसको थर्टी फर्स्ट मार्च दो हज़ार दस का एवरेज रिटर्न मांग रहा है। एवरेज रिटर्न का मतलब पोर्टफोलियो का रिटर्न। पहला आराम से करना, वही करवाऊँगा जो आईसीएआई ने करवाया है, टाइम पास नहीं करूँगा इस क्वेश्चन में। मैंने ये बहुत कुछ समझाया था टोटल वोटल में करके, मैं टाइम पास नहीं करने वाला। सबसे पहले क्या मुझे आज कितना पैसा लगाया मुझे पता है क्या? यस। एक साल बाद प्राइस क्या हो जाएगा ये पता है क्या? यस। 220 माइनस 200 और डिविडेंड मालूम है क्या? यस। ऐसे आज कितना पैसे लगाए एन में 290 हो गया ये भी मालूम है, और क्या डिविडेंड पता है क्या? यस। तो क्या दोनों का रिटर्न निकल सकता है? ये एक्चुअल प्राइस है, ये हो चुका है, क्या दोनों कंपनी का रिटर्न निकल सकता है? Yes, P one minus P zero से। तो वही निकाला मैंने, इसमें कितना आया 15%, इसमें कितना आया माइनस टू पॉइंट थ्री परसेंट। मैंने कहा ना वही करवाऊँगा जो आईसीएआई ने करवाया। अब सवाल है वेट्स का। अब वेट्स हमको बुक वैल्यू लेना है कि मार्केट वैल्यू। हद तो तब होती है जब बच्चे क्या बोलते हैं, सुनो सुनो यहाँ तो बड़ा कंफ्यूजन है यार, कैसे कंफ्यूजन है मुझे समझ में नहीं आता, मैं वेट कौन सा लूँगा? सर आप लोग हैं मार्केट वैल्यू या book value? Sir market value, market value weight ही तो लिया जाता है, तो मैं ये वाला वेट ले रहा हूँ दो लाख और एक लाख पचास हजार, तीन लाख। कुछ बच्चे बोलते नहीं सर ये तो कॉस्ट है। भाई कॉस्ट है मतलब कॉस्ट क्या होता है? मतलब कुछ भी यार, भाई ये मार्केट वैल्यू ही तो है। जब मुझे आने वाले साल का रिटर्न निकालना, आने वाले साल का, तो ये वाला वेट लेना पड़ेगा, ये बुक वैल्यू नहीं है। बुक वैल्यू अगर बोल रहे हो तो फिर आपने क्या पढ़े हो यार, फाइनेंशियल मैनेजमेंट क्यों पढ़ा फिर तो आप छोड़ दो, ये मार्केट वैल्यू ही है। पर मार्केट वैल्यू कब का लेना है ये इंपॉर्टेंट है ना। सर इस साल का रिटर्न निकालना तो मार्केट वैल्यू पहले का, यार बेस क्या होता, बेस तो पी जीरो होता है भाई। अच्छा सर, और सर अगर अगले साल का निकालना तो मार्केट वैल्यू वेट ही लिया जाता, पर मार्केट वैल्यू वेट अगले साल का रिटर्न निकालना तो उसके पहले का मार्केट वैल्यू, ये मार्केट वैल्यू है भाई, मार्केट वैल्यू। सर ये तो कॉस्ट है, कॉस्ट मतलब उस दिन का तो मार्केट वैल्यू है ना यार। ये थोड़ा इस मैटर पे मैं बहस ही नहीं करूँ तो ज्यादा अच्छा, उस पर डाउट आया था ना इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ। ओके, तो दो लाख तीन पचास तो ये वेट निकल गया और उसके हिसाब से आंसर निकल गया seven point five five percent. Okay sir, बात समझ में आ, आगे चलें।
अब मुझे क्या बोला है, अब यहां से स्टार्ट करो। और 1 अप्रैल 2010 इन्वेस्टमेंट एडवाइजर को ऐसा लग रहा है कि डिविडेंड मिलेगा, मतलब अब अनुमान है सर, यहां का प्राइस निकल गया, ये वाला प्राइस मैंने यहां लिख दिया 220 290, ठीक है, और यहाँ 20 और तीन रुपए पचास पैसे डिविडेंड ऐसा लिखा है। और बोले प्राइस क्या हो सकता है, बोले प्राइस एक काम करो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो प्राइस अब ये एक्सपेक्टेड प्राइस है 253 और 312, कम हो जाएगा। यस, क्या वैसे ही जैसे इसमें रिटर्न निकाला था वैसे इसमें भी निकल जाएगा कि हाँ सर निकल गया 24.09 और 8.79, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं। अब सवाल क्या है मालूम है? हाँ सर, अब सवाल ये है कि वेट कैसे लोगे। अब फिर से मैं बोल रहा हूँ, वेट क्या मुझे ये लेना है? नहीं सर, अब क्योंकि इसके बाद वाले साल का तो मुझे वेट ले ही लेना है। तो यहाँ एक शेयर कितने का है? 220 का, और नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? 1000। या एक शेयर कितने का? 290 का, और नंबर ऑफ शेयर्स है 500। तो अब निकलेगा यहाँ इन्वेस्टमेंट वैल्यू कितना था। ओके, तो ये निकाला मैंने और वेट निकल गया और उसके हिसाब से आंसर आ गया 17.97। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन। अब सर आगे क्या पूछ रहा है? Advice X company limited of the comparative risk in the two investment by calculating standard deviation in each case. Standard deviation निकाला सर, हमने तो रिटर्न निकाला है। हाँ, स्टैंडर्ड डेविएशन इसका निकल ही नहीं सकता, ये हो चुका है। स्टैंडर्ड डेविएशन किसका निकालें? हमें स्टैंडर्ड डेविएशन यहाँ का निकालना पड़ेगा। तो सर कैसे निकालेंगे? अब सुनना, मुझे रिटर्न निकालना पड़ेगा। सर रिटर्न कैसे निकालोगे? ध्यान से समझना, मुझे परसेंटेज में ही काम करवाना है। आईसीएआई ने परसेंटेज में भी करवा रखा है और ऐसे रुपीस में भी करवा, हम रुपीस में कभी भी काम नहीं करते, हम परसेंटेज में ही काम करेंगे। सवाल है क्या प्राइस 290 भी हो सकता है? यस। तो अगर प्राइस या इसकी बात करो 220 भी हो सकता है कि यस, एम लिमिटेड की 250 भी हो सकता है, 280 भी हो सकता है। तो मुझे तीन पॉसिबल रिटर्न निकालना पड़ेगा परसेंटेज में। अगर एक साल बाद 220 हो जाता है, डिविडेंड तो उतना ही रहेगा, एक साल बाद 250 हो जाता है, एक साल बाद 280 हो जाता है। देखो मैंने कैसे करवा रखा, रिटर्न निकाला 220 सर कब का प्राइस है? ये वाला 220 पहले का, 220, 220 पहले का मतलब आने वाले साल ये वाला ना यार 220, 220 समझ में आ रहा होगा आपको सर, ये वाला 220, हाँ ये वाला 220 वाला।
220। अब 220 से क्या हो सकता है सर? 290 भी हो सकता है, 310 भी हो सकता है, सॉरी ये वाला नहीं है यार, एम लिमिटेड की बात, 220 भी हो सकता है, 250 भी हो सकता है सर, 280 भी हो सकता है। तो उस हिसाब से मैंने रिटर्न निकाला और डिविडेंड तो मैंने ऐड किया ही होगा। तो 9.09%, 22.73 और 36.36, और फिर उसके हिसाब से मैं स्टैंडर्ड डेविएशन ऐसे ही किसका निकालूंगा मैं, दूसरी कंपनी का, वाई लिमिटेड का। सर ये क्वेश्चन हमको एग्जाम से पहले देखना पड़ेगा कि हाँ जी देखना पड़ेगा, सीरियसली बता रहा हूँ। अगर मैं कहूँ दो क्वेश्चन मैंने आपको बताया, दो क्वेश्चन आपको देखना चाहिए। एक जो मैंने बोला था इसको लिख कर देखो, इससे अच्छा नहीं हो सकता, और ये वाला क्वेश्चन भी आपको एग्जाम से पहले देखना चाहिए। तो ये टोटल दूसरा क्वेश्चन है सर, इसको तो आप पहला बोल रहे थे, इससे पहले एक क्वेश्चन बोला था ना करने के लिए जिसमें बहुत ज्यादा मैंने बोला था कैलकुलेशन मिस्टेक होगा ही होगा, वो क्वेश्चन भी देख लेना, हालांकि वो AFM मॉड्यूल का नहीं है पर देखना है। ओके चलिए आगे, TYK two page number 6.64। Institute ने इस क्वेश्चन को भी रुपीस में भी कर रखा, परसेंटेज में कर, में भी कर रखा, हम परसेंटेज में ही करेंगे। क्या ये AFM मॉड्यूल का क्वेश्चन है? यस। पढ़े। Following information is available in respect of expected dividend, market price और market condition after 1 year. भाई शेयर का प्राइस 115 भी हो सकता है, 107 भी हो सकता है, 97 भी हो सकता है एक साल बाद, डिविडेंड 9 भी हो सकता, 5 भी हो सकता, 3 भी हो सकता। ओके, तो एग्जिस्टिंग, ये एक साल बाद का है, बोले the existing price of an equity share अभी कितना है, 106, फेस वैल्यू है वो 1 रुपए, बताओ, which is cum 10% bonus debenture of rupees 6। Sir ये क्या बोल रहा है? वो बोल रहा है जो हम शेयर खरीद रहे हैं ना 106 रुपए का, एक्चुअल में उसमें 6 रुपए का हमें एक डिबेंचर भी, हम जो पैसे दे रहे हैं ना 106 रुपए, यस, वो 106 रुपए सिर्फ शेयर्स का भी नहीं बोल दे रहा है, एक्चुअल में हम डिबेंचर का भी दे रहे हैं। कितना रुपए? 6 रुपए, क्योंकि उसमें डिबेंचर बोनस के रूप में हमको डिबेंचर भी मिल रहा है, मतलब एक के साथ एक फ्री, लेकिन पैसा देना पड़ रहा है 106। भाई शेयर्स का कितना दे रहा है? तो शेयर्स के नाम से 6 रुपए का डिबेंचर, तो शेयर्स के नाम से 100 रुपए दे रहा है। और ये जो प्राइस है ये किसका है? क्या ये डिबेंचर का मिलाकर है कि सिर्फ शेयर्स का? सिर्फ शेयर्स का है। तो यहां भी सिर्फ शेयर्स की बात करो ना, आप डिबेंचर की बात ही क्यों कर रहे हो? जो आपको डिबेंचर, अ, मिल रहा है क्या वो 6 का बिक जाएगा?
X finance company had offered the buyback of debenture at face value. हाँ जी, वो छह रुपए का बिक जाएगा। उसमें बोला है कि कंपनी हमसे बायबैक कर लेगी छह रुपए। It means मैं क्या कहना चाहता हूँ सर, एक सौ छह रुपए दे रहे हैं, छह रुपए तो बेवजह दे रहा है, छह रुपए जो एक्स्ट्रा दे रहा है वो तो वापस मिल जाएगा। तो एक्चुअल में हमारा जो शेयर पड़ा ना वो सौ का पड़ा। तो छह रुपए को अभी इग्नोर करना, तो एक्सपेक्ट रिटर्न निकालना है, वेरिएबिलिटी ऑफ रिटर्न मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना। अगर वो छह रुपए आपको वापस मिल जाते हैं buy back offer accepted by the investor, तो ठीक है एक सौ पंद्रह हो जाए और नौ रुपए डिविडेंड, तो मैंने रिटर्न निकाला twenty four percent, twelve percent और जीरो परसेंट। और इसके हिसाब से फिर मैंने क्या निकाला होगा एक्सपेक्टेड रिटर्न, और क्या निकाला होगा स्टैंडर्ड डेविएशन। ये मांगा था, ये मैंने निकाल ली। बच्चों को परेशानी कहाँ हो रही मालूम है? क्या बाईबैक ऑफर एक्सेप्ट कर लेना चाहिए? भाई साहब, भाई साहब, साहब कैसे बाईबैक ऑफर एक्सेप्ट? आपके पास डिबेंचर है और उस पर कंपनी आपको कितना दे रही है? सर कंपनी दे रही है टेन परसेंट। आपके पास जो डिबेंचर है उस पर आपको दस परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा ही मिलेगा। अब मार्केट में पता लगाया और मार्केट में ट्वेल्व परसेंट मिल रहा है, ट्वेल्व परसेंट, ट्वेल्व परसेंट। तो आप कहोगे यार हम डिबेंचर वापस कर देते हैं, हमें बायबैक ऑफर एक्सेप्ट कर लेना चाहिए क्योंकि टेन परसेंट कंपनी से मिल रहा है और वही पैसे को आप मार्केट में मिलेगा, लगाओगे तो बारह परसेंट मिलेगा, तो ऑफर एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। पर अगर मार्केट में कम मिलता तो ऑफर एक्सेप्ट नहीं करते। एक्चुअल मेरा ओ, ये ओपिनियन था, उन्होंने भी यही लिखा हुआ है, पर उन्होंने ना जो बात किया कि उन्होंने कंपैरिजन 8.4, सॉरी इस 12% से कंपैरिजन किया, ये वाला बारह परसेंट, बारह परसेंट तो मैं मन से बोल रहा था, उन्होंने इससे कंपैरिजन किया। कैसे कंपैरिजन कर सकते हो? डिबेंचर पे आपको मिलेगा इंटरेस्ट और ये तो शेयर्स का रिटर्न है, शेयर्स का रिटर्न है, कहां से कंपैरिजन करो? मतलब डेट का आप इक्विटी से कैसे कंपैरिजन कर रहे हो? तो मैंने अपनी लैंग्वेज में लिखवा रखा है कि आपको कितना मिल रहा है टेन, मार्केट में अगर टेन परसेंट से ऊपर होता है मिलता है तो एक्सेप्ट करो, अगर टेन परसेंट से नीचे होता तो एक्सेप्ट मत कीजिए। बाकी आप ट्वेल्व परसेंट का रेफरेंस देना चाहते हो आप दे सकते हो, ठीक है। ओके सर, ये वाला भी क्वेश्चन अच्छा है, टी वाई के twenty four page number six point seven one. Sir ये क्वेश्चन प्लीज बुक होगी आपके पास, बुक से पढ़ लीजिए, यहाँ पढ़ने में थोड़ी सी तकलीफ होगी। ओके, मतलब सर इन एक डेढ़ घंटे में आपने बहुत कुछ ए एफ एम मॉड्यूल के क्वेश्चन करवाए हो क्या? हाँ जी, बहुत सारे क्वेश्चंस पढ़े। यस, बोले दो है, एक है इकोनॉमी ए जो अभी ग्रो हो रही है कंपनी, ठीक है भाई, और आप इन्वेस्टमेंट जो किया है ना आपने, आपने इकोनॉमी ए में इन्वेस्टमेंट नहीं किया, कुछ डेवलपमेंट, डेवलप कंट्री स्टॉक में आपने इन्वेस्टमेंट कर चुके, ठीक है। और अब आप ये चाहते हो कि यार ये जो है वो है डेवलप कंट्री स्टॉक और हम इकोनॉमी ए भी खरीद ले और एक पोर्टफोलियो बना ले, मतलब इसमें एक स्टॉक, इसमें बहुत सारे स्टॉक्स है, पर एक और बॉक्स, एक और मेरा बंडल दिख रहा है, मैं उसको इसमें के साथ मर्ज करना चाहता हूँ। ये कौन है? इकोनॉमी है, ठीक है। तो अगर मैं उसको मर्ज कर लेता हूं तो बताइए क्या होगा रिटर्न, क्या होगा स्टैंडर्ड डेविएशन, क्या होगा कोरिलेशन, ठीक है। बताओ तो क्या क्या दिया हुआ। कोरिलेशन तो बता दिया, बोले ये टेबल में दे दिया, उन्होंने एक्सपेक्टेड रिटर्न दिया डेवलप कंट्री स्टॉक, मतलब इसमें मेरा इन्वेस्टमेंट है ऑलरेडी, और अगर इसमें लगाता हूं तो पंद्रह परसेंट मिलेगा, फिफ्टीन, दोनों का स्टैंडर्ड डेविएशन दिया है और कोरिलेशन भी दिया हुआ, और रिस्क फ्री रेट दिया थ्री परसेंट। रिस्क फ्री क्यों दिया होगा सर, यही तो सोचना है। रिस्क फ्री दिया है थ्री परसेंट। पहला नंबर इंपॉर्टेंट है, what percentage of your portfolio should you allocate of stock of economy A? अगर आप इंक्रीज करना चाहते हैं expected return of portfolio by point five percent, इसका मतलब, इसका मतलब सर अब भी हमने इसमें पैसा लगाया जिसमें दस कमा रहा है, तो अब हम कमाना चाहते हैं टेन पॉइंट फाइव परसेंट, तो बताइए इसमें कितना पैसा लगाए, इसमें कितना पैसा लगाए कि इसका वेटेड एवरेज आ जाए टेन पॉइंट फाइव परसेंट, हो जाएगा कम। इसको वेट ऑफ ए लिया, इसको one minus weight of A लिया, तो इसके हिसाब से पॉइंट नाइन इसमें, पॉइंट वन इसमें। Hence investment in economy A stock ten percent और डेवलप कंट्री स्टॉक में नाइन्टी परसेंट देख लेना आप। और उसके हिसाब से स्टैंडर्ड डेविएशन मांगा तो हमने स्टैंडर्ड डेविएशन भी बड़े वाले फॉर्मूले से लगा लिया। यहां तक कोई दिक्कत दिक्कत यहां आ रही है, पॉइंट नंबर सी लिखा क्या है actually, also show how well the fund will compensated for the risk undertaken due to inclusion of stock of economy A. क्या बोल रहा है यार, अब ध्यान से समझना, ध्यान से। वो यहां से प्लीज इसको रटना पड़ेगा, यहां से समझ में नहीं आ रहा है कि यार ये पूछ क्या रहा है। बट अब दिमाग की घंटी कैसे बजेगी? एक तो यार रिस्क फ्री दिया हुआ है, रिस्क फ्री दिया हुआ है, तो रिस्क फ्री दिया हुआ है तो रिस्क फ्री का क्या कहीं यूज किया था हम लोगों ने? हाँ सर याद आ रहा, कहीं ना कहीं तो यूज, रिस्क फ्री दिया हुआ है। दूसरा, अब एक बात बताओ, यहाँ रिटर्न कितना है सर? टेन, रिस्क फ्री पे कितना है? थ्री। तो एक्स्ट्रा कितना मिल रहा सर? सर एक्स्ट्रा मिल रहा सात परसेंट। क्यों मिल रहा है एक्स्ट्रा सात परसेंट? क्योंकि सर रिस्क है ना, कितने परसेंट का? सोलह परसेंट का रिस्क है। बात समझ रहे हैं? क्या यहाँ रिस्क है सर? यहाँ तो जीरो होता है रिस्क फ्री पे, और यहाँ है दस परसेंट, मतलब सर सात परसेंट रिस्क प्रीमियम का मिल रहा है, कंपनसेशन मिल रहा है। यस, शब्द यूज कर रहा हूं कंपनसेशन, एक्स्ट्रा जो मिल रहा है ना, दिस इज कंपनसेशन। और ये कंपनसेशन क्यों मिल रहा है sir? Due to risk. Actual में वो आपसे शार्प रेशियो मांग रहा है। Show how will the fund will be compensated for the risk, जो रिस्क लिया है उसकी वजह से बताओ कंपनसेशन कितना मिलेगा। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने शार्प रेशियो निकाला है, पहले क्या था और जब पोर्टफोलियो बनाया तब क्या है, तो वो शार्प रेशियो उन्होंने निकाल कर बताया। शार्प रेशियो जब मैंने सिर्फ डेवलप कंट्री में पैसा लगाया था तो शार्प रेशियो ये था, और अब पोर्टफोलियो में पैसा लगा रहा तो शार्प रेशियो ये, और शार्प रेशियो बढ़ना मतलब हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। हमारे लिए रिस्क के पीछे हमारा रिस्क प्रीमियम या कंपनसेशन एक्स्ट्रा हो रहा, शार्प रेशियो इंप्रूव्ड। तो इस क्वेश्चन को देखना चाहिए कि सर लास्ट डे में, मेरे ख्याल से जरूरत नहीं। क्यों? क्योंकि ये कंपनसेशन वाली बात आपको याद रहेगी, मुझे नहीं लगता कि देखना चाहिए। ठीक है, बाकी आपकी मर्जी। इट मीन्स मेरे हिसाब से अभी मैंने दो ही क्वेश्चन बताए हैं जो आपको लास्ट में देखना। ये सब चार्ट्स बनाया था, डिस्कस भी किया था, ये लास्ट, लास्ट में सब सारे चार्ट्स एक साथ, मतलब यार दो तीन घंटे में पूरा AFM रिवाइज ऐसा कुछ करवाओगे कि वो करवाऊंगा, पर अभी नहीं। ये सब चार्ट आप अभी मत करना, मैं खुद ही करवा दूंगा। ओके चले आगे। तो देखा जाए तो मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी खत्म हुई, मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी में कुछ नहीं है। ओके, अब दूसरा जो हमको थियरी स्टार्ट करना है वो करना है कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल। वो अभी नहीं पर वहां तक पहले पहुंच जाए, ठीक है। तो अगला वाला जो पार्ट अभी पहले इसको खत्म करें, ये क्या है। पर कैपिटल एसेट प्राइसिंग मॉडल से पहले मैंने आपको बताया था कैपिटल मार्केट थियरी। सर वो क्या चीज है समझो। मैंने आपसे बोला था कि देखो यार, एक स्टॉक में पैसा लगाना अच्छा कि दो, तो आपका आंसर है दो। फिर मैंने दो की तीन, आपने कहा तीन, मैंने कहा तीन की चार, तो आपने कहा चार। जितने ज्यादा स्टॉक्स में पैसा लगाओगे रिस्क डाइवर्सिफाई हो जाएगी, मानते हो? ठीक है सर, सही बोल रहे हैं। तो फिर कोई मुझे सलाह दिया था कि जब इतने सारे स्टॉक्स में पैसा लगा रहे हो भैया तो निफ्टी में ही लगा दो ना यार। निफ्टी से ज्यादा कहाँ लगाओगे आप? निफ्टी में तो पचास स्टॉक्स है, सीधा निफ्टी में पैसा लगाओ, बात खत्म।
अच्छा मैंने मैंने कहा निफ्टी में चलो पैसा, पर मैंने कहा अगर मान लो मैं रिस्क कम लेना चाहता हूँ, निफ्टी में तो रिस्क है, तो फिर दूसरी, फिर तो मुझे दूसरा स्टॉक ढूंढना पड़ेगा। उन्होंने कहा रिस्क फ्री, बोले आप बस दो ही जगह पैसा लगाओ, एक कहाँ लगाओ, बोले एक मार्केट में लगा दो निफ्टी और एक रिस्क फ्री में, बस इन दोनों का ही पोर्टफोलियो बनाइए, बस तीसरे के पोर्टफोलियो की जरूरत ही नहीं थी। तो इन दोनों को मिलाकर जो अगर मैं पोर्टफोलियो बनाता हूं, क्योंकि डाइवर्सिफिकेशन तो हो ही रहा है, पर कभी-कभी मुझे ऐसा लगता है रिस्क कम लेना, मुझे चार परसेंट रिस्क नहीं चाहिए, मुझे थोड़ा कम चाहिए, तो रिस्क फ्री में पैसा डाल दो, थोड़ा सा ज्यादा चाहिए तो यहां से उधार लेकर यहां डाल दो। सर उधार वाला, उधार वाला ही था जो, that's it. तो वही मैंने बताया था, मान लो एक लाख रुपए है तो सत्तर हजार यहां लगा दो, तीस हजार यहां लगा दो, और ये मैंने आपको करवाया था इक्वेशन। और पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन कैसे निकला था, standard deviation of market, weight of market, और फिर मैंने कहा रिस्क फ्री है तो रिस्क फ्री का स्टैंडर्ड डेविएशन तो जीरो होता है, इसलिए मैंने सीधा पोर्टफोलियो में अगर रिस्क फ्री है तो रिस्क फ्री का स्टैंडर्ड डेविएशन जीरो, तो फाइनल आ गया था टू पॉइंट एट जीरो। ये मैंने करवाया हूं सर, ये एग्जाम में नहीं आता है, पर एग्जाम में जो आता है वो ये आता है। ओके, तो मैंने कैपिटल मार्केट लाइन का इक्वेशन आपको बताया था पहले, वो भी कैपिटल मार्केट लाइन क्या बोलता है, कितनी जगह पैसा लगाना है, दो जगह, दो ही पोर्टफोलियो बनता है, एक मार्केट और एक रिस्क फ्री, और उसका इक्वेशन ये है expected return of portfolio, R F, R F से तो स्टार्ट होता है। और सर ये क्या है, ये है रिस्क प्रीमियम, ये क्या है मार्केट का स्टैंडर्ड डेविएशन, और ये क्या है पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन। मतलब सर आर एफ है, यस, अगर मैं कहूँ इक्वेशन के ई वाला इक्वेशन तो हमको मालूम है, यस सर आर एफ है और R M minus R F तो यहाँ लिखते ही है बस, और नीचे बीटा ऑफ पोर्टफोलियो होता है, यहाँ के बीटा ऑफ मार्केट होना चाहिए, यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट हो जाएगा और यहाँ स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ पोर्टफोलियो हो जाएगा। याद करो C A P M, C A P M तो याद ही होगा, यहाँ बीटा लिखते थे ना, बीटा की जगह स्टैंडर्ड डेविएशन, जब यहाँ बीटा लिखते थे तो बीटा की जगह आ जाएगा स्टैंडर्ड डेविएशन। बाकी डिटेल में समझाया हूँ मैं, बहुत ज़्यादा इस पर ध्यान नहीं दे रहा हूँ क्योंकि एग्जाम में नहीं आता। ओके सर, तो सर एग्जाम में क्या आता है, ये इक्वेशन डिराइव किया हूँ, जरूरत नहीं है एग्जाम में, बाकी ये भी आप कट कर सकते हो फॉर्मूले को यूज करके। सबसे काम की चीज़ ये है भाई, इसको समझना जरूरी है। जो कटवा रहा हूँ काटो यार, नहीं है टाइम, पर अब जो क-, है उसको समझना जरूरी है, आराम से समझना। मेरे पास एक लाख रुपए है, ठीक है, एक लाख रुपए खुद का ऑन फंड बोलते हैं सर, ऑन फंड बोलते हैं ऑन फंड। मैंने रिस्क फ्री पे पैसा उधार लिया, कितना, साठ हजार, टोटल कितना हो गया सर एक लाख साठ हजार, और एक लाख साठ हजार मैंने मार्केट में लगा दिया।
अब सवाल है कि वेट निकालना है मार्केट का, तो वो हम ऐसे निकालते थे एक लाख साठ हजार डिवाइडेड बाय वन लाख। क्यों निकालते थे, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दे सकता हूँ। वन पॉइंट सिक्स नीचे हमेशा ऑन फंड रहेगा। और सर ये तो उधार लिए हैं तो माइनस साठ हजार डिवाइडेड बाय नीचे हमेशा ऑन फंड, और यहाँ क्या जाएगा माइनस जीरो पॉइंट सिक्स जीरो। मैं क्या बताने की कोशिश कर रहा था, मैं ये बताने की कोशिश कर रहा था क्या वेट वन से ज़्यादा हो सकता है, हो सकता है। क्या वेट नेगेटिव, अगर किसी का वेट वन से ज़्यादा है तो दूसरे का वेट नेगेटिव भी होगा। ये मैं बहुत कुछ एक्सप्लेनेशन वगैरह बहुत ढंग से समझा रखा आपको, अगर देखोगे तो ये सब समझाया है पर ज़रूरत नहीं है आप। बस एक बात याद रखना, क्या वेट नेगेटिव हो सकता है, हो सकता है, बस यही बात मुझे आपको समझ। ओके, और फिर ये इक्वेशन वगैरह समझाया, जरूरत नहीं है अभी रिवीजन में तो काम नहीं आएगा, इतना डिटेल में पढ़ा था। ओके सर, तो कहाँ पहुंच गए सर, हम पहुंच गए सी ए पी एम। डेढ़ घंटा हो गया है, अगला पार्ट जो है वो ढाई घंटे का हुआ, टोटल चार घंटे में हमको खत्म करना। तो आज की क्लास में यहीं ओवर करूं, दो पार्ट में हो गए पोर्टफोलियो। अच्छा आज एक पार्ट होगा, कल सुबह एक पार्ट डल जाएगा, और कल ढाई घंटे की क्लास हो सकती है। ढाई घंटे में हम खत्म करेंगे पोर्टफोलियो। मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी खत्म हो गया, और जो बोला हूँ उसका रिवीजन करोगे। वो क्वेश्चन एटलीस्ट दो क्वेश्चन बोला ना, दो क्वेश्चन बना लेना दोस्तों प्लीज, वो दो क्वेश्चन आपको बनाना ही पड़ेगा, ऑप्शन नहीं है आपके पास, ठीक है। ओके, तो सी ए पी एम स्टार्ट करेंगे पार्ट नंबर टू, और पार्ट नंबर टू में ही सब कुछ रहेगा, सी ए पी एम भी, भी, भी उसी में रहेगा, उसी में आपका आर्बिट्रेज प्राइसिंग थियोरी भी रहेगा, पोर्टफोलियो रीबैलेंसिंग, ठीक है। ओके, शेड्यूल जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, और आपको इसका पीडीएफ भी डाल देता हूँ। हालांकि जो मेरे स्टूडेंट हैं जिन्होंने मुझसे क्लास ले रखा उनको पीडीएफ की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। Thank you so much, bye bye.